आदर, आदाब, अभिनंदन, आभार, नमस्कार। मैं शुभम कुमार स्वागत करता हूं आप सभी को SHUBHAMSHIKSHA के इस यूट्यूब चैनल पे। सो जय हिंद एवरीवन, welcome to SHUBHAM SHIKSHA। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो वन शॉट को इस दौर में और आपकी मैथमेटिक्स के इस दौर में हम लोग आ चुके हैं आज चैप्टर नंबर फाइव, जो कि आपका ARITHMETIC PROGRESSION, उसमें आ चुके हैं हम लोग। चूँकि इस चैप्टर का हमने फुल वीडियो नहीं बना रखा है, इसके लिए पहले इसका वन शॉट बन जाएगा। जिस दिन क्रैश कोर्स बनेगा उसमें आपको पूरा NCERT को क्वेश्चन करवा दी जाएगी, ठीक है। ये चैप्टर जो है इंटरेस्टिंग नहीं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ठीक है। इसको पढ़ने का अपना ही मज़ा है। लेकिन अगर आपको चैप्टर अभी हार्ड लग गया, ठीक है, तो आप इसका क्वेश्चन जो है कभी नहीं बना पाइएगा, ठीक है। अगर अभी आपको ये ईजी लग गया तो इसका क्वेश्चन आप आईआईटी लेवल तक का बना सकते हैं टेंथ में रहकर ही, ठीक है। तो चैप्टर उतना ज़्यादा क्रूशियल और महत्वपूर्ण भी है, because इससे आपको पाँच नंबर का क्वेश्चन आना आना तय है, एक सम ऑफ एन टर्म से और एक आपका एन एस टर्म से, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं हम लोग चैप्टर फाइव, जो कि है आपका ARITHMETIC PROGRESSION, जिसको हम लोग बोलते हैं ए पी, ठीक है। आगे जा कर के इस चैप्टर का नाम हो जाता है सीक्वेंस एंड सीरीज। क्या हो जाता है? सीक्वेंस एंड सीरीज हो जाता है। तो चलिए पढ़ते हैं कि सीक्वेंस क्या होता है और सीरीज क्या होता है। समझिए, इस चैप्टर में मेनली हम लोग को तीन टॉपिक पढ़ना है। पहला टॉपिक है ARITHMETIC PROGRESSION and some terms, बहुत कुछ कुछ टर्म के बारे में पढ़ना है। सेकेंड टॉपिक है एनथ टर्म ऑफ एपी, और थर्ड टॉपिक है sum of first n term of an AP, ठीक है। इसे जो टॉपिक हटाई गई है उसका मैं फिर भी पढ़ा रहा हूँ, वे हो सकता है किसी बीएससी में क्वेश्चन आ जाए, because ज़्यादा कुछ हटाया नहीं गया, बस एक वर्ड प्रॉब्लम हटा दी गई है जो डेली बेसिस पे आते हैं सम ऑफ एन टर्म्स है, उसको कोई मतलब नहीं रखता है, वो मैं पढ़ाऊंगा भी नहीं, लेकिन पढ़ा भी दूंगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं सीक्वेंस क्या होता है। देखिए, <clears throat> a list of number arrange in a different order according to some definite rule is called sequence. कोई भी नंबर जो है अगर लिस्ट में लिखा हुआ है, वो नंबर अगर कोई भी ऑर्डर का हो या कोई रूल फॉलो कर रहा है उसको बोलते हैं सीक्वेंस। जैसे कि एग्जाम्पल में देखे होंगे आप, एग्जाम्पल में देखिए one five seven nine twenty nine and then thirty nine, ये कोई सीक्वेंस फॉलो नहीं कर रहा है, लेकिन आप देखेंगे गौर से तो क्या दिख रहा है आपको कि करीब करीब क्या है, सब के सब ऑड नंबर है, है ना। करीब करीब क्या है, सब के सब क्या है, ऑड नंबर है, प्लस ये सब क्या है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। तो लिख सकते हैं odd number odd increasing number है ना, लेकिन कोई सीक्वेंस फॉलो, को, कोई, आ, तरीका फॉलो नहीं कर रहे हैं, मतलब क्या है पूरा एक सीक्वेंस में है, नहीं समझे। सीक्वेंस एक ऐसे लिस्ट ऑफ नंबर को बोलते हैं जो किसी न किसी ऑर्डर में लिखा हुआ हो, तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में है ना, इसलिए सीक्वेंस हो गया, ठीक है। और देखिए सीक्वेंस किसको बोल सकते हैं, दो चार नौ दो चार नौ सोलह, वेट मिनट, इसको दो नहीं, इसको एक कर दिया जाए अगर तो काम बन जाएगा। कटो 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 कटो, ठीक है। देखिए one four nine sixteen twenty five, देखिए ये क्या है, ये वन का स्क्वायर, ये टू का स्क्वायर, ये थ्री का स्क्वायर, ये फोर का स्क्वायर, ये फाइव का स्क्वायर, यानी कि क्या है, ये स्क्वायर टर्म में बढ़ते जा रहा है। तो ये भी क्या है, एक सीक्वेंस है। अब पढ़ते देखिए सीक्वेंस में the various number occurring in a sequence is called term. और जितना भी नंबर आपको दिख रहा है, जैसे कि वन हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, नाइन हो गया, सब क्या एक टर्म है, अलग अलग टर्म है, ठीक है। वन को बोलेंगे फर्स्ट टर्म, टू को बोलेंगे सेकेंड, फाइव को बोलेंगे सेकेंड टर्म, सेवन को थर्ड टर्म, नाइन्थ को फोर्थ टर्म, ट्वेंटी नाइन को फिफ्थ टर्म, थर्टी नाइन को सिक्स टर्म, ठीक है। यानी क्या है, टर्म हो गया है सब, समझ गए। तो अगर मान लेते हैं कुछ ऐसा सीक्वेंस हो जो कि ए वन हो, ए टू हो, ए थ्री हो, ए फोर हो, डॉट डॉट ए एन तक हो, तो A one is called first term, A two is called second term, and last में ए एन क्या बोलते हैं इसको, लास्ट टर्म बोलते हैं, ठीक है। Its nth term can be written as A N. इसका अगर मतलब किसी सीक्वेंस का एन मतलब कि लास्ट टर्म अगर ए एन है तो उसको बोलते हैं हम लोग जनरल टर्म। क्या बोलते हैं, जनरल टर्म बोलते हैं, ठीक है। सीक्वेंस हो सकता है या तो फाइनाइट हो सकता है या इन्फानाइट, यानी या तो उसका अंत हो सकता है या वो अनंत हो सकता है। समझे कि नहीं समझे बात? बात करने की ये है कि देखिए यहाँ पे क्या है, जैसे मान लीजिए कि ए ए वन से शुरू हुआ और ए एन तक खत्म हो गया, ठीक है। तो ये क्या है हमारा फाइनाइट है। और ऐसा रहता one point two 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 कहाँ तक जाता, जहाँ तक इसका मन है, तो क्या होता है, इन्फानाइट हो जाता है, समझे। यानी सीक्वेंस जो है फाइनाइट हो सकता है, इन्फानाइट हो सकता है। आपने जैसे पढ़ा रियल नंबर में टर्मिनेटिंग, नॉन टर्मिनेटिंग, एक होता है जो टर्मिनेट करता ही आता है, एक होता है नॉन टर्मिनेटिंग। उसी तरह का एक होता है फाइनाइट, एक होता है इन्फानाइट। फाइनाइट मतलब इसका कि अंत निश्चित हो, जैसे कि ए वन ए टू करते करते ए एन पे जाके रुक गया। लेकिन इन्फानाइट का मतलब क्या, जो कि शुरू हुआ लेकिन अंत कहाँ होगा पता नहीं। जैसे कि वन टू थ्री फोर करके आपसे कोई पूछा जाए कि रियल नंबर जो है, सॉरी नेचुरल नंबर जो है, इसका लास्ट कितना तक है, तो बता सकता है क्या? कोई नहीं बता सकता, because one two three four जहाँ तक माने तहाँ तक गिन सकते हैं, ठीक है। अब आता है प्रोग्रेशन क्या होता है, समझे? सीक्वेंस समझ गए। सीक्वेंस किसी भी ऑर्डर में लिखा हुआ लिस्ट ऑफ लाइन को सीक्वेंस बोलते हैं, अगर वो कोई डिफरेंट ऑर्डर फॉलो कर रहा है तो, ठीक है। सीक्वेंस के हर एक, हर एक एलिमेंट को बोलते हैं टर्म, और अगर वो टर्म अगर इन टर्म तक चला जाए उसको बोलते हैं हम लोग जनरल टर्म, ठीक है। चलिए बात करते हैं प्रोग्रेशन क्या होता है। देखिए <clears throat> those sequence whose term always follow certain pattern is called progression. ऐसा कोई भी सीक्वेंस जिसका जो टर्म है ना, हर एक टर्म जो है कुछ ना कुछ रूल को फॉलो करता हो, उसको बोलते हैं प्रोग्रेशन। जैसे देखिए यहाँ पे आप देखिए, मान लिया ऐसा रहा two four six eight ten twelve zero, ये क्या फॉलो कर रहा है देखिए तो ये पैटर्न ये फॉलो कर रहा है कि इसका हर एक टर्म में अगर दो जोड़ दे हर एक टर्म में अगर दो जोड़ दे तो आगे वाला टर्म हो जा रहा है, हो रहा है कि नहीं? इसको बोलते हैं एपी। क्या ये यही है हमारा ARITHMETIC PROGRESSION। यानी <clears throat> अरिथमेटिक छोड़ दीजिए, पहले आप प्रोग्रेशन समझिए। सीक्वेंस क्या होता है कि अपने मन से किसी भी ऑर्डर में लिखा हुआ होना चाहिए, लेकिन प्रोग्रेशन क्या होता है कि हर एक टर्म जो है ना एक सीक्वेंस फॉलो करता हो। देख रहे हैं हर टर्म, हर एक टर्म में दो जोड़ने पे आ रहा है ना, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब ये समझ में आया, और मान लीजिए one three five seven nine है तो is a progression as each term can be found by adding two of the preceding term. अगर हम लोग प्रीसीडिंग टर्म यानी पिछले टर्म में, सॉरी, हाँ प्रीसीडिंग टर्म में नहीं, पिछले टर्म में अगर हम दो जोड़ दे रहे हैं तो हमें अपना अगला टर्म असेंडिंग टर्म मिल जा रहा है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, प्रोग्रेशन बोलते हैं। तो यहाँ से एक बात समझ में आई कि हर एक प्रोग्रेशन जो है सीक्वेंस है, लेकिन हर एक सीक्वेंस क्या है, प्रोग्रेशन नहीं है। मतलब कि अगर टू फोर सिक्स एट लिखा हुआ है तो ये प्रोग्रेशन है तो ये सीक्वेंस भी होगा, ठीक है। लेकिन ये जैसे ये लिखा हुआ था one five seven nine twenty nine thirty nine, ये सीक्वेंस था लेकिन प्रोग्रेशन नहीं है। मतलब कि हर एक सीक्वेंस जो है प्रोग्रेशन नहीं हो सकता है, लेकिन हर एक प्रोग्रेशन क्या होगा, सीक्वेंस जरूर होगा, ठीक है। यहाँ से बात समझ में आ गया। अब बात करते हैं क्या, जैसे देखिए कि five ten fifteen twenty is a progression because it is a sequence, but देखिए पाँच दस पंद्रह बीस क्या है, देखिए पाँच, पाँच में पाँच जोड़े तो दस, दस में पाँच जोड़े तो पंद्रह, पंद्रह में पाँच जोड़े बीस, यानी कि क्या है, प्रोग्रेशन भी है और सीक्वेंस भी है। लेकिन एक दस ग्यारह सत्रह सत्ताईस is not a progression because but और इंस्टीड अ सीक्वेंस, लेकिन क्या है, एक सीक्वेंस है, प्रोग्रेशन नहीं है, फिर भी एक सीक्वेंस है, ठीक है। तो अब बात करते हैं इंट्रोडक्शन टू ARITHMETIC PROGRESSION, कि अब एपी क्या होता है उसके बारे में समझते हैं। चलिए देखते हैं एपी होता क्या है, ठीक है। इंट्रोडक्शन टू ARITHMETIC PROGRESSION यानी कि AP. An ARITHMETIC PROGRESSION AP is a list of all number in which each term is obtained by adding, यहाँ सब्ट्रैक्टिंग काट दीजिए, यहाँ पे सब्ट्रैक्टिंग नहीं होगा। Each term is each term is obtained by adding a fixed number to the preceding term except the first term. First term को छोड़ के, ठीक है, अ, जैसे कि फर्स्ट टर्म है अगर, ठीक है, एक्सेप्ट नहीं लिखेंगे तभी चलेगा, लेकिन समझ लीजिए क्या है कि ARITHMETIC PROGRESSION एपी ऐसा लिस्ट ऑफ ऑल नंबर है जिसमें कि अगर हम लोग कुछ एक कांस्टेंट नंबर जोड़ते हैं तो हमें अगला टर्म मिलता है, ठीक है। The fix number is called common difference, इसको बोलते हैं हम लोग कॉमन डिफरेंस, और it can be zero, negative, positive, ठीक है। इसको बोलते हैं हम लोग एपी। जैसे मान लीजिए कि लिखा हुआ है अगर टू फोर सिक्स एट टेन लिखा हुआ है, ठीक है। तो देखिए इस सीक्वेंस में हम क्या जोड़े, दो में हम क्या जोड़े कि अगला सीक्वेंस मिल रहा है हमें, प्लस टू जोड़ दिए हैं तो मिला है फोर, फोर में प्लस टू जोड़े तो मिला सिक्स, सिक्स में प्लस टू जोड़े तो मिला एट, एट में प्लस टू जोड़े तो मिला एट, टेन, ठीक है। यानी कि हम लोग हर एक टर्म में एक कांस्टेंट टर्म जोड़ रहे हैं तो हमें अगला टर्म मिल रहा है, है कि नहीं। पिछले टर्म में एक कांस्टेंट टर्म जोड़ रहे हैं तो हमें अगला टर्म मिल रहा है, तो इसी कांस्टेंट टर्म को बोलते हैं हम लोग कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं हम लोग, कॉमन डिफरेंस, यानी कि डी, कॉमन डिफरेंस यानी कि स्मॉल डी, जो कि है यहाँ पे कितना है, टू है, टू।
यानी इसी डी इक्वल टू टू को अगर हम लोग जोड़ते जाते हैं पिछला टर्म में तो हमने हमें हमें अपना अगला टर्म मिलते जाता है। फिर से समझिए, यही टू को हम लोग इस टू में जोड़े तो फोर मिला, यही टू को हम इस फोर में जोड़े तो हमें अगला टर्म सिक्स मिला, इसी टू को हम लोग इसमें जोड़े तो हमें अगला टर्म एट मिला, ठीक है। ये जो कांस्टेंट टर्म है ना जिसको हम जोड़ रहे हैं, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, कॉमन डिफरेंस। क्या बोलते हैं, कॉमन डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है। और कैसे निकलता है समझिएगा। मान लीजिए लिखा हुआ है two four six eight ten, आपसे पूछे कि बताइए भाई इसमें क्या कॉमन डिफरेंस है, चूंकि आप ये छोटा नंबर है तो आप आराम से बता सक-, बता सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये बहुत बड़ा नंबर है तो कैसे बताते हैं। ये तरीका क्या है कि आप मान लीजिए ये ए वन है, ये ए टू है, ये ए थ्री है, ए फोर है, ए फाइव, यानी कि पांच टर्म है। तो अगर आपको डी निकालना है यानी कॉमन टर्म निकालना है तो वो होता है A two minus A one या A three minus A two, या तो आप इसमें से इसको घटाइए, ये जिसे जोड़ने जोड़े हैं तो ये आया है तो घटा देंगे तो कॉमन डिफरेंस नहीं मिल जाएगा। चार में से दो घटाइए दो मिल जाएगा, छः में से दो घटाइए दो मिल जाएगा, आठ में से छः घटाइए दो मिल जाएगा, दस में चार घटाइए दो मिल जाएगा। यानी कि किसी टर्म को घटाइएगा, यानी A five minus A four कीजिए, या A four minus A three कीजिए, या A three minus A two कीजिए, या A two minus A one कीजिए, कुछ भी कीजिएगा तो आपको क्या मिलेगा, स्मॉल डी मिल जाएगा। बात समझे कि नहीं समझे? इसे कि दो से लेकर के दस तक लिखा हुआ है, तो अगर हम लोग फिर से समझिएगा two four six eight ten लिखा हुआ है, तो हम लोग देखे थे क्या कि इसमें दो दो जोड़ने पर हमें अगला टर्म मिलते जा रहा है, और हमें नहीं पता होता कि क्या जोड़े हैं, तो अगर लिखा ऐसे निकालना होता है ऐसे निकाल सकते थे, टेन माइनस एट कितना आता टू, एट माइनस सिक्स कितना आता टू, सिक्स माइनस फोर कितना आता टू, फोर माइनस टू कितना आता टू, यानी कि किसी नंबर को हम लोग उसके पिछले नंबर से घटा देंगे तो हमें डी मिल जाएगा, ठीक है। वही लिखा हुआ है यहाँ पे कि D is equal to A two minus A one या तो A three minus A two या N minus A N minus one into D. देखिए ये समझना बहुत जरूरी है, क्या है ये समझिएगा। <clears throat> ज़रा गौर कीजिए कि ए एन क्या है। ए एन है लास्ट टर्म, मान लीजिए ए एन हो गया, एन is equal to मान लीजिए कि आपका जैसे कि इसको टेन मान लीजिए, ठीक है, जैसे कि two four six eight ten लिखा हुआ है ना, तो आप ए एन को मान लीजिए टेन है, तो ए एन माइनस वन यानी कि उसके पहला टर्म क्या होगा, एट होगा, तो वही लिखा हुआ है। या तो last term, last term minus last का पहला टर्म, लास्ट से जो पहला टर्म होगा ना उसको ए एन माइनस वन बोला जाता है। देखिए तो क्या हो जाएगा, जैसे कि अगर मान लीजिए कि ए वन लिखे हैं, ए टू लिखे हैं, ए थ्री लिखे हैं, dot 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 A N तक गए हैं, और उल्टा लिखना तो क्या लिखेंगे, उल्टा लिखना तो लिखेंगे A N comma A N minus one comma A N minus two, यानी कि एन से घटते जाएंगे। हमें नहीं पता ना कि लास्ट टर्म कितना है, ए, जैसे कि इधर पता था टू नंबर है, थ्री नंबर है, एन कितना है नहीं पता है, तो एन में से जितना होगा उसे एक घटा देंगे। जैसे देखिए थ्री था, थ्री में से एक घटा दिया टू आ गया, यानी कि मान लीजिए अगर एन थ्री रहता तो थ्री माइनस वन टू आ जाता, थ्री माइनस टू वन आ जाता, समझे कि नहीं। तो हम लोग क्या करते हैं, पहला टर्म में से दूसरा टर्म घटाते हैं तो हमें क्या मिलता है, डी मिलता है, यानी कि अगला टर्म से पिछला टर्म घटाते हैं तो क्या मिलता है, डी मिलता है। उसी कारण लिखा हुआ है कि A N minus A N minus one is equal to D मिलता है, ठीक है, समझ गए।
ठीक है। <clears throat> तो देखिए हम लोग क्या किए हैं, each one of these are terms. यहाँ पे क्या है, हर एक टर्म क्या है, ए वन हो गया, ए टू हो गया, लेकर के ए एन तक क्या है, सब हमारा क्या है, एक सब एक टर्म है, ठीक है। उसी तरह बात करें ए एन, यानी कि हमसे कोई पूछे कि आप बताइए कि लास्ट टर्म क्या है, तो हम जानते हैं कि लास्ट टर्म को हम बोले ए एन, ठीक है। तो लास्ट टर्म से कोई पूछे तो क्या बोलेगा, A N is equal to A N minus one plus D. जैसे आप समझिएगा, चिंता नहीं कीजिए, समझिए, टू फोर सिक्स है, तो आपसे यहाँ से कोई पूछे कि आप बताइए कि थर्ड टर्म क्या है, तो आप यहाँ देख रहे हैं थर्ड टर्म सिक्स है, लेकिन आप मान लीजिए कि let the term third term भी ए एन, हमको नहीं पता है, ठीक है। हम क्या बोले हैं इसका फॉर्मूला कि A N minus one plus D होता है इसका फॉर्मूला, ठीक है। यानी कि अगर आपको इस लास्ट टर्म से पहला टर्म पता है, पहला टर्म कितना है, फोर है, और आपको डी पता है, डी कैसे निकला था, आप अगर इसमें से इसको घटा दिए तो क्या निकलता है डी, यानी चार में से दो घटा दिए कितना निकला, दो, यानी कि यहाँ पे क्या होगा, डी टू होगा, जोड़ने पे क्या आ गया फोर टू सिक्स, यानी कि ए एन कितना है सिक्स। नहीं समझे बात, समझ गए? फिर समझिएगा, मान लीजिए कि five ten twenty, five ten fifteen twenty ऐसा रहा, ठीक है। आपसे कोई पूछे डॉट डॉट डॉट, आप बताइए कि ए सेवन सतवां टर्म कितना होगा, तो एक दो तीन चार ही लिखे हैं अभी तक, सतवां कहाँ से लाए, ठीक है। तो अगला लिखिए ट्वेंटी फाइव थर्टी, ठीक है, थर्टी तक लिख लीजिए, यानी कि छः अंक हो गया। हम क्या बोले कि ए सेवन निकलना है तो आप याद रखिए A six plus D, A six निकालना है तो क्या बोलिएगा ए फाइव प्लस डी। नहीं समझे, क्योंकि देखिए क्या कर रहे हैं हम लोग यहाँ पे कर रहे थे एन माइनस वन, जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे सेवन डाले हैं तो यहाँ पे क्या क्या डालेंगे सेवन माइनस वन, जो डालेंगे एन डालेंगे तो एन माइनस वन, देखिए ना यहाँ पे, ठीक है। तो सेवन डालेंगे seven minus one plus D. तो आप ऐसे बार बार याद करिएगा, इससे अच्छा याद है कि आपसे कोई पूछे कि आप ए फिफ्टी बताइए तो सीधे लिखिए A fifty equal to A forty nine plus D, ठीक है। आपको ए फोर्टी नाइन पता रहेगा तो डी पता रहेगा, दोनों को निकाल के डाल दीजिएगा। अगर इससे प्रॉब्लम हो रही है तो आगे चल के हम लोग इससे अच्छा फॉर्मूला लाएंगे, जिससे कि हमें अगर नहीं पता है फोर्टी नाइन फिर भी हम लोग क्वेश्चन को बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं हम लोग आगे देखेंगे। फिलहाल इस पर बनता हुआ कुछ क्वेश्चन देखते हैं और समझते चलते हैं इसको, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए क्वेश्चन ऐसा रहा कि minus ten minus five zero five ten fifteen twenty five, आपको बताना है क्या ये ए पी है कि नहीं, ठीक है। अगर आपको ए पी चेक करना है तो पहले समझिए क्या है। ए वन यानी पहला टर्म कितना है माइनस टेन, ए टू कितना है, दूसरा टर्म कितना है माइनस फाइव, तीसरा टर्म कितना है जीरो, ठीक है। उसी तरह और आगे चल के आप समझ गए, यानी कि पहला टर्म, दूसरा टर्म, तीसरा टर्म, चौथा टर्म, पांचवा, छठा, समझ गए। आगे गया है, बीच में एक ट्वेंटी भी रहा होगा, छठा सातवां टर्म है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो आपको डी निकालना है, कॉमन डिफरेंस क्या है तो क्या होता है A two minus A one, मतलब किसी को किसी से घटा दीजिए। मान लीजिए कि आपको यहाँ घटाना दिक्कत हो रहा है तो यहाँ तो आसान में घटाना, दस में से पाँच, तो क्या हो जाएगा टेन माइनस फाइव, तो घटा दीजिए कितना आया फाइव आया। तो हमें पता चल गया कि हम लोग हर एक टर्म में ना पाँच जोड़ते गए हैं तभी जाके ऐसा हुआ है।
माइनस टेन में पाँच जोड़ रहे हैं तो माइनस फाइव, माइनस फाइव में पाँच जोड़ रहे हैं तो minus five plus five zero, zero में पाँच जोड़ रहे हैं तो पाँच, पाँच में पाँच जोड़ रहे हैं तो दस, दस में पाँच जोड़ रहे हैं तो पंद्रह, ऐसे गया है, ठीक है। हमें डी पता चल गया पाँच, तो हमें जैसे डी पता चला तो हम लोग बाकी क्वेश्चन निकाल सकते हैं कि अगर ए टू निकालना होता है तो क्या बोलते हैं हम लोग, ए वन प्लस डी। अभी हम बोले टू माइनस वन को ए वन सीधे लिख दीजिए, तो ए वन पता था माइनस टेन, डी पता है फाइव, तो निकल गया फाइव, यानी कि माइनस फाइव, यानी कि सेकेंड टर्म जो होगा माइनस फाइव होगा। क्या सेकेंड टर्म माइनस फाइव है? देखिए तो है। तो इस तरह से निकाल सकते हैं। हमने क्या लिख रखा है कि डी निकालने के लिए आगे वाला टर्म पिछला टर्म को घटा दीजिए, आगे वाला टर्म से पिछला टर्म को क्या करिए, घटा दीजिए, और नेक्स्ट टर्म निकालने के लिए पिछले टर्म में डी को जोड़ दीजिए। जैसे देखिए अगला टर्म निकालना है आपको, अगर आपको ये टर्म निकालना है तो पिछले टर्म में अगर डी को जोड़ देते हैं, डी कितना है यहाँ पाँच है, तो जीरो में पाँच जोड़ते हैं तो पाँच अगला टर्म आता है कि नहीं। तो यही बात बोल रहे हैं कि अगला टर्म निकालने के लिए पिछला टर्म में डी जोड़ दीजिए, जैसे आप डी जोड़िएगा तो क्या मिल जाएगा आपको, अगला टर्म मिल जाएगा। यही लिखा हुआ है क्या कि अगर आपको अगला टर्म निकालना है कि यानी कि ए एन निकालना है तो आप पिछला टर्म में यानी कि एन माइनस वन में डी जोड़ दीजिए। और यहाँ पे एन के जहाँ पे वन हो जाएगा तो ए वन में ए जीरो प्लस डी जोड़ दीजिए, लेकिन इस तरह से ए वन नहीं निकलेगा, इसीलिए लिखा था except first term, because zero में से डी जोड़िएगा तो आपको फर्स्ट टर्म मिल जाएगा, कहने का मतलब ये भी होगा, ठीक है। चलिए तो अब चलते हैं हम लोग आगे। यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे कि मान लीजिए आपको कोई पूछ दे कि आप बताइए ए एटी नाइन क्या होगा, तो बोलिएगा ए एटी नाइन वही होगा जो अगर हम लोग ए एटी एट में अगर डी जोड़ देते हैं तो हमें ए एटी नाइन मिल जाएगा, यानी कि अठासी टर्म में अगर डी जोड़ते हैं तो नवासी टर्म मिल जाएगा, एक टर्म में अगर डी जोड़ते हैं तो दूसरा टर्म मिल जाता है, ठीक। उसी तरह और आपसे एक्स टर्म पूछे तो क्या हो जाएगा, x is equal to x minus one plus D. A N पूछे, ए एम पूछे, कुछ भी पूछे, क्या मतलब है हमको, उस टर्म में से पहला टर्म में से उसके पिछले टर्म में डी जोड़ देना है, ठीक है। यानी कि अगर हम लोग उसके पिछले टर्म में डी जोड़ देंगे तो हमें हमारा अगला टर्म मिल जाएगा। यहाँ से एक और बात समझ में आता है, चाहे हम A three minus A two करें तब, या A four minus A three करें तब, या कुछ भी करें, यानी कि पिछला टर्म कुछ भी करे तो हमें डी मिल जाता है, या पच्चीस में से बीस घटाए तब, या पंद्रह में से दस घटाए तब, या दस में से पाँच घटाए तब, पाँच में से जीरो घटाए तब, यानी कुछ भी घटाए हमें डी ही मिलेगा, हमेशा क्या मिलेगा, डी मिलेगा। उसी तरह और हम किसी टर्म में डी जोड़ते जाएंगे तो हमें अगला टर्म मिलते चला जाएगा। चलिए इसमें पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन कैसे बनाएंगे इस अप्रोच के तरह, क्वेश्चन को कैसे देखेंगे देखिए, देख समझते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, find whether the given sequence is AP or not. पहले तो पता कीजिए कि दस सात चार वाला जो है ये एपी है कि नहीं। तो आप जानते हैं अगर कॉमन डिफरेंस आ गया तो क्या हो जाएगा, एपी हो जाएगा, नहीं होगा तो नहीं होगा, समझिएगा। क्वेश्चन है कि A one is equal to ten दिया हुआ है, A two is equal to seven दिया हुआ है, A three is equal to क्या दिया है, फोर दिया है। तब क्या कीजिए आप, पहले तो ए थ्री में से ए टू निकाल दीजिए, तो क्या हो जाएगा, A three minus A two निकालिए तो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये होता है ना डी, तो डी कितना हो जाएगा, ए थ्री कितना है फोर, और ए थ्री ए टू कितना है सेवन, फोर माइनस सेवन कितना हो जाएगा, माइनस थ्री।
यानी यहाँ से डी मिला माइनस थ्री। आप एक बार सोच के देखिए कि क्या सात में से दस घटाएंगे तो फिर भी माइनस थ्री आएगा कि नहीं आएगा? आएगा। यानी यहाँ का डिफरेंस यहाँ का डिफरेंस सेम है, यानी कि दस में तीन घटाए सात, सात में तीन घटाए चार, अगला क्या हो जाएगा, चार में तीन घटाएंगे तो एक, ऐसे करके सीक्वेंस आगे जाते रहेगा। यानी कि क्या ये एपी है। देखिए क्यों है एपी, देखिए it is an AP because difference of any two consecutive number are same. दस में सात घटाए तभी तीन, सात में चार घटाए तभी तीन। तो आपसे कोई पूछ दे इसी क्वेश्चन में कि आप अगला दो तीन टर्म बताइए तो क्या बताइएगा, मेरे सामने बताइएगा थोड़ा। देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ तीन घटाए तो सात हुआ है, यहाँ तीन घटाए तो चार हुआ है, अगला में भी तीन घटा देंगे तो अगला टर्म मिल जाएगा। अभी बोले थे कि अगर जैसे देखिए पिछले टर्म में, पिछले टर्म में अगर हम लोग जोड़ देते हैं डी को तो हमें क्या मिलता है, अगला टर्म। तो अगर पिछले टर्म में अगर जोड़ देते हैं डी को, डी कितना है माइनस थ्री, तो अगला टर्म मिल जाएगा। तो क्या हो जाएगा, four minus three equal to one, यानी कि अगला टर्म क्या हो जाएगा वन। सोच के देखिए ना, दस में सात का तीन, दस में तीन घटा सात, सात में तीन घटा चार, चार में तीन घटा एक, अगला क्या हो जाएगा, अगला के लिए क्या करेंगे, one plus D is equal to next term, यहाँ पे वन है ना, तो वन प्लस डी कितना है माइनस थ्री is equal to कितना हो जाएगा, वन माइनस थ्री कितना हो जाएगा माइनस टू, अगला टर्म कितना हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा। तो अगर वन में से तीन घटा देंगे तो माइनस टू नहीं होगा, वन में से एक घटा तो जीरो, जीरो में से घटा तो माइनस वन, माइनस एक में से और एक घटा दी तो माइनस टू हो जाएगा, समझे कि नहीं। यानी कि सब क्या है, डी का खेल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू क्या समझिएगा कि find the common difference of the following AP is. आपको बताना है कि सभी क्वेश्चन में कि इसका कॉमन डिफरेंस क्या है। आपको पता है कॉमन डिफरेंस के लिए हम क्वेश्चन बताए हुए हैं, क्या तरीके बताए हुए हैं कि आप किसी में से किसी को घटा दीजिए, सब क्या है कॉमन डिफरेंस निकल जाएगा आपको। यानी कि ए वन आपको पता है इस क्वेश्चन में थ्री है, ए टू पता है माइनस टू है, ए थ्री पता है सेवन है, ए फोर पता है माइनस ट्वेल्व है। तो आप कुछ भी कर दीजिए, या तो आप ए फोर माइनस थ्री कर दीजिए या ए थ्री माइनस, यानी कि पिछले टर्म में से अगला टर्म में से पिछला टर्म घटाइएगा तो हमेशा क्या मिलेगा आपको, डी मिलेगा। और पिछला टर्म में अगर डी जोड़िएगा तो हमेशा क्या मिलेगा आपको, अगला टर्म मिलेगा, ठीक है, समझे। तो देखिए यहाँ पर ए फोर है माइनस ट्वेल्व और माइनस करना है माइनस सेवन, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस, यानी कि minus twelve minus minus seven क्या हो जाएगा, समझिएगा। ए फोर है आपका माइनस ट्वेल्व, इसमें घटाना है आपको माइनस सेवन, तो देखिए माइनस ट्वेल्व माइनस माइनस मिलकर प्लस सेवन, तो माइनस प्लस माइनस होता है तो क्या हो जाएगा माइनस फाइव। फिर बोलिएगा कि यहाँ पे माइनस क्यों आया प्लस क्यों नहीं आया, इसलिए नहीं आया। अभी को देखिए प्लस जिसके साथ है वो सात नंबर है और माइनस के साथ है वो बारह नंबर है, यानी कि आपके साथ अगर आप प्लस वाले आदमी है, आपके साथ सात आदमी है, माइनस वाला है वो बारह आदमी है, तो कौन आपको पिट के चला जाएगा, माइनस वाला। तो हमेशा जो है जीतेगा कौन, माइनस वाला जीतेगा। किस अंक से जीतेगा, क्योंकि वो पाँच अंक से ज़्यादा आदमी है, जीतेगा कौन, माइनस। और कौन जीते, क्यों जीतेगा, because पाँच आदमी ज़्यादा है, ठीक है। अगर ऐसा रहता माइनस बारह प्लस सत्रह, तो प्लस माइनस माइनस नहीं होता, यहाँ प्लस होता। क्यों होता, because सत्रह आदमी ज़्यादा है, या बारह आदमी है, सत्रह आदमी है, कितना से ज़्यादा है, पाँच से ज़्यादा है, पाँच से प्लस है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
सेकेंड क्वेश्चन क्या है, ग्यारह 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 ग्यारह, तो इसमें कोई कॉमन डिफरेंस है? कोई डिफरेंस नहीं है, ग्यारह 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 जा रहा है, तो इसको क्या बोलते हैं, D is equal to zero होगा इसमें। अगला क्वेश्चन क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है बच्चा का कॉमन टेस्ट करने के लिए। इसमें निकालिए भाई क्या होगा। सो देखिए कुछ है ही नहीं, बस खाली डिवीजन कर, सब्सट्रैक्शन करना है और क्या करना है। आपको दिया हुआ है ए वन इजकल टू दिया हुआ one whole one by two, A two दिया हुआ है five whole one by two, A three दिया हुआ nine whole one by two. आपको जिससे मन है उसको घटा, घटा लीजिए, या तो ए थ्री ए टू घटा लीजिए या ए टू ए वन घटा लीजिए, कुछ भी घटा लीजिए। चूँकि मैंने कॉपी में A three minus A two किया है, यहाँ पे मैं A two minus A one करके दिखाता हूँ आपको कि वही आता है कि नहीं। देखिएगा A two minus A one यानी कि five whole one by two minus one whole one by two, solve करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये फाइव टू या ten one eleven by two minus two one या two plus one three by two, ठीक है। यहाँ से टू लिया एलसीएम तो क्या हो जाएगा, यानी कि नाइन, एट बाई टू यानी कि कितना फोर, समझे। यानी कि क्या है आपका जो है फोर जो है डी है इसका, समझे। यानी कि हर एक टर्म में क्या जोड़ा गया, फोर जोड़ा गया, तब अगला टर्म आया है, जो कि आपको खुली आंखों से दिखेगा नहीं, जब सॉल्व कीजिएगा तब समझ में आएगा। कैसे कैसे सॉल्व कीजिएगा, किसी अगला टर्म से पिछला टर्म घटा दीजिए तो आपको डी मिल जाएगा। अब ये नहीं कि आप A three minus A one कर दीजिए, यहाँ से यहाँ तक चले जाइए, नहीं, उसके पिछले टर्म को घटाना है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कहता है कि write an A P having four as a first term and minus three as a common difference. आप ऐसा ए पी लिख के दिखाइए इसका पहला टर्म जो है फोर है और कॉमन डिफरेंस जो है माइनस थ्री है, तो ये फोर है, अगला माइनस थ्री से करना है, जोड़ना है, तो क्या बचेगा अगला, वन बचेगा, ठीक है। अगला फिर माइनस थ्री करेंगे तो क्या बचेगा, माइनस टू बचेगा। अगला फिर माइनस थ्री करेंगे क्या बचेगा, माइनस फाइव बचेगा। अगला क्या बचेगा माइनस थ्री से, माइनस एट बचेगा। यानी क्या है, अगर हम लोग पिछला टर्म में डी जोड़ देते हैं तो क्या बचता है, हमें अगला टर्म मिलता है। पिछला टर्म में अगर डी जोड़ते हैं अगला टर्म मिलता है। पिछला टर्म में अगर डी जोड़ते हैं तो हमें अगला टर्म मिलता है। वही तो करना है और कुछ नहीं करना है। तो आपको इन तीन तरीके के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा सकता है। पहला में पूछा सकता है कि एपी है कि नहीं, दूसरा तरीका है कि आप डी निकाल के दिखाइए, और तीसरा क्वेश्चन पूछ सकता है कि क्या अगर ये एपी है, पहला टर्म अगर चार है और कॉमन डिफरेंस माइनस थ्री है, तो आप हमें पूरा एपी लिख के दिखाइए। तो कैसे लिख दीजिएगा कि कैसे लिखिएगा कि A one is equal to आपको दिया था फोर, आप जानते हैं कि ए टू is equal to क्या होता है, ए टू is equal to होता है ए वन प्लस डी। अरे बताए थे ना, जो यहाँ अंक होगा उसे यहाँ का एक घटा के लिखिएगा। तो अगला टर्म क्या हो जाएगा, ए थ्री is equal to क्या हो जाएगा, ए टू प्लस डी, ठीक है। अगला क्या हो जाएगा, ए फोर is equal to क्या हो जाएगा, ए थ्री प्लस डी, ठीक है। ऐसे करके लिखिएगा, समझे कि नहीं समझे। चलिए अब आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर के, मतलब अगला तरीका पे। ये तरीका जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट तरीका है, इससे क्वेश्चन पूछने का ज़्यादा चांस रहता है, बिकॉज ये तो लल्लू पज्जू क्वेश्चन था, बाकी तीन ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है कि क्या A N is equal to two N square plus one A P है कि नहीं है।
बच्चा कंफ्यूज, अरे क्या क्या दे देता है भाई, मुझे समझ में नहीं आता है ये सब, ठीक है। करना क्या होता है आपको कि ए एन अगर दिया, जैसे कि two n square plus one, आप कुछ मत कीजिए, यहाँ पे एन के जगह पे एन प्लस वन डाल दीजिए। क्या डाल दीजिए, एन प्लस वन डाल दीजिए। तो क्या हो जाएगा देखिएगा, एन प्लस वन डालते ही जहाँ जहाँ एन है वहाँ एन प्लस वन डाला जाएगा, तो क्या हो जाएगा a n plus one equal to two into n plus one का स्क्वायर प्लस वन। चूँकि यहाँ स्क्वायर था एन के स्क्वायर, तो एन के जगह पे क्या कर देना है, एन प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है, हमेशा यही करना है। तो क्या हो जाएगा देखिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एन प्लस वन का ए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर करना है, तो क्या हो जाएगा a square plus b square plus two a b, ठीक है, और प्लस वन बाहर था, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा two n square, two into two one two और टू इंटू टू एन यानी four n plus one, solve करेंगे तो क्या बचेगा two n square plus four n plus three, ठीक है, मिल गया। अच्छा ये किया मिल गया आपको, क्या करवा दिए हम, ए एन टर्म में a n plus one term जुड़वा दिए, यानी कि इससे अगला टर्म होगा ना, मान लीजिए ये थ्री है और a three plus one a four हो गया, यानी ए थ्री था ए एन और ए फोर हम करवा दिए आपसे। तो अगर हम लोग ए फोर में से थ्री घटाएंगे तो क्या मिलेगा, डी मिलेगा। यानी अगर हम लोग a n minus a n plus one में से अगर ए एन घटा देंगे तो क्या मिलेगा हमें, डी मिलेगा। तो देखिए क्वेश्चन था ऐसा, two n square plus four n plus three और घटा देंगे क्या, to N square plus one, एक टू एन स्क्वायर प्लस में, यहाँ टू एन स्क्वायर माइनस में, तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा, कट जाएगा। यहाँ फोर एन प्लस थ्री और यहाँ माइनस वन, तो four n plus three minus one यानी कि फोर एन प्लस टू। चूंकि हमने डी निकाला और डी निकालने के बावजूद भी इसमें एन का एन रह गया, इसीलिए क्या होगा, ये एपी नहीं होगा। क्या होगा, एपी नहीं होगा। अगर मान लीजिए यहाँ से एन खत्म होकर सिर्फ और सिर्फ टू बचता या कुछ और बचता तो इसको बोलते हैं एपी, और एन बचा रह गया तो इसको बोलेंगे not an AP, ठीक है। यानी if n plus one minus a n is independent of n, और एन से इंडिपेंडेंट होगा तभी उसको एपी बोलेंगे, नहीं तो नहीं बोलेंगे। चूंकि इस क्वेश्चन में d is not independent of n, therefore not an AP, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है a n is equal to five n plus two. करना कुछ नहीं है, फिर वही काम, एन के जगह डालिए एन प्लस वन, यहाँ भी एन के जगह पे हो जाएगा n plus one plus two, five into n five n, five one two one five plus two यानी कि फाइव एन प्लस सेवन हो गया, ठीक है। फिर क्या करेंगे देखिए यहाँ पे डी निकालेंगे उसी तरह, हमें पता है ए हमें निकाले हैं five n, five n plus seven निकाले एन प्लस वन, और आपको ए एन पता था five n plus two. Question देखिए ना, n equal to five, five n plus two. फिर डी निकालिए, जब हम लोग इस बार डी निकाले तो क्या हो गया, five n minus five n cut गया और सेवन माइनस टू कितना आ गया, फाइव, यानी इसमें एन है नहीं है, चूंकि ये एन नहीं है इसमें, इसलिए ये क्या है, एपी होगा। और पूछता है अगर एपी है तो इसका ना अगला आप चार टर्म बता दीजिए, अगर ये एपी है तब इसका अगला चार टर्म बता दीजिए। तो हमें देख लीजिए यहाँ पे देखिए क्या समझ में आया, तो हमें डी कितना मिल गया, फाइव मिल गया। D is equal to five पता है, और आपको क्वेश्चन दिया था a n is equal to A n is equal to five n plus two, देखिएगा A n is equal to five n plus two दिया था, आप एन के जगह पे अगर वन डालते हैं तो क्या हो जाता, फाइव वन जब फाइव प्लस टू सेवन, यानी कि पहला टर्म क्या है सेवन है। ए टू डालते हैं तो क्या हो जाएगा, फाइव टू या टेन, एन के जगह पे टू डालते हैं फाइव टू या टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्व हो जाएगा। ए थ्री क्या हो जाएगा, फाइव थ्री या फिफ्टीन प्लस टू कितना हो जाएगा सेवनटीन। या तो ऐसे कर लीजिए, या जैसे आपको ए वन पता चल गया, A one is equal to five plus two यानी सेवन पता चल गया, अगला, अगला क्या करना है, आपको डी पता है, अरे आपको डी पता है ना पाँच, तो सात है तो अगला पाँच जोड़ के बारह हो जाएगा, अगला पाँच जोड़ के सत्रह हो जाएगा, अगला पाँच जोड़ के बाईस हो जाएगा। या आप ए वन डालिए तो यहाँ भी वन डालिए, यहाँ टू तो टू, थ्री तो थ्री, फोर तो फोर, या जैसे कि ए एन था तो फाइव एन प्लस टू था, उसी तरह अगर ए वन होता तो five one two one plus two होता। नहीं, ऐसे करके आप क्या कर सकते हैं, अगला क्वेश्चन को बना सकते हैं। और इस तरह से आपका जो है ये वाला टॉपिक जो हुआ खत्म हो गया। अब हम लोग बात करेंगे अगले टॉपिक का जो कि है nth term of an arithmetic progression. क्या है आपका nth term of an arithmetic progression. चलिए, तो N term of an AP क्या होता है देखिएगा, if the first term in AP is a, अगर किसी एपी का फर्स्ट टर्म ए है और उसका कॉमन डिफरेंस डी है, तो आपसे कोई पूछे कि उस टर्म का एनथ टर्म क्या होगा तो क्या बोलिएगा कि A N is equal to A plus N minus one into D. ठीक है, नहीं समझे बात, समझिएगा। अगर कोई एपी लिखा है, जैसे मान लीजिए एपी लिखा है four two four six eight कोई एपी लिखा हुआ है, ठीक है, आपसे कोई पूछ दे कि इसका बीसवां टर्म क्या होगा, यानी कि बीसवें नंबर पे कौन सा अंक आएगा, तो इसका फॉर्मूला क्या है कि आप बीसवें टर्म के लिए क्या लिखिएगा, A twenty is equal to A plus N minus one यानी ट्वेंटी माइनस वन यानी कि नाइनटीन डी। समझिए, आपसे कोई पूछे दूसरा टर्म क्या होगा तो क्या बोलिएगा आप, दूसरा टर्म होगा ए वन प्लस डी। तीसरा टर्म क्या होगा तो क्या बोलिएगा, A one plus two D. चौथा टर्म क्या होगा, A one plus three D. अभी तक क्या बता रहे थे, अभी तक आप कर रहे थे ए थ्री निकालने के लिए ए टू प्लस डी, क्या कर रहे थे, ए टू प्लस डी कर रहे थे। यानी समझिएगा फिर से, two four six eight ten था। आपसे कोई पूछता था कि दूसरा टर्म क्या होगा तो क्या करते थे, दूसरा टर्म के लिए मान लीजिए दूसरा टर्म एक्स है तो क्या करते थे, पहला टर्म में डी जोड़ते थे, यानी कि डी कितना है टू है यहाँ पे, पहला टर्म में टू जोड़ते थे तो फोर मिलता था। आपसे कोई तीसरा टर्म बोलता था तो आप क्या करते थे, दूसरा टर्म में डी जोड़ते थे। आपसे कोई चौथा पूछता था तो आप तीसरा टर्म में जोड़ डी जोड़ते थे। अब क्या करना है, ऐसे नहीं करना है। मान लीजिए कि काफ़ी बराबर अंक रहा तो आप ऐसे करिएगा तो सनक जाइएगा, ठीक है। आप इसलिए आप अरे मान लीजिए कि आपको कोई छठा टर्म पूछता था, इसके लिए आपको पांचवा टर्म पता होता तब ना कीजिएगा। मान लीजिए कि आपको दस पूछे, एक मिनट रुक जाइए, two four six eight ten, ठीक है। आपसे कोई फिफ्थ टर्म पूछ रहा है तो आपको फोर्थ टर्म प्लस डी करना होता था, तो फिफ्थ टर्म यहाँ पे अगर मान लीजिए एक्स है, फोर्थ टर्म एट है, एट में टू जोड़ना पड़ता था। अगर मान लीजिए कि यहीं तक रहता है ये, अगर ये लाइन यहीं तक रहा था, अब डायरेक्ट पूछता कि हाँ बताइए कि फिफ्थ टर्म क्या होगा, तो आपको फोर्थ टर्म तो पता ही नहीं था, पहले आप फोर निकालते, कितना बार झंझट होता। अब क्या करना है, कुछ नहीं करना। देखिए क्या करना है, टू फोर सिक्स एट, मान लीजिए यहाँ पे हमको नहीं पता है, ये फर्स्ट टर्म, ये सेकेंड टर्म, ये थर्ड टर्म, ये फोर्थ टर्म, ये फिफ्थ टर्म, ये सिक्स टर्म, ठीक है। आपको अंदाज से बताइए सिक्स टर्म क्या होगा, ट्वेल्व होगा, अंदाज से पता है ना, दो चार छः आठ दस बारह होगा, हमें नहीं पता, एक्स मान लेते हैं, सिक्स टर्म को एक्स मान लेते हैं। तो यही बताया फार्मूला कि ए सिक्स, ए सिक्स हमें नहीं पता तो क्या करेंगे, A one plus five D, यानी कि A six is equal to A plus N minus one, यानी कि सिक्स माइनस वन कितना होता है, फाइव। अरे ए और एन के जगह पर सिक्स डाले हैं तो यहाँ पे एन के जगह पर सिक्स डालेंगे तो एन माइनस वन क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा कि नहीं, यानी कि A one plus five D. आपको ए वन कितना पता है, टू पता है, देखिए तो कितना आसान से क्वेश्चन बन जाएगा। ए वन टू पता है प्लस फाइव इंटू डी कितना पता है, दो दूनी चार, चार दूनी दो, दो, दो चार जोड़ते हैं, दो जोड़ते हैं, दो जोड़ते हैं, तो डी टू पता है ना, तो देखिए कितना हो गया, टू प्लस फाइव टू या टेन, कितना आ गया ट्वेल्व, यानी कि इस कृत, इस कतार में छठा अंक जो आएगा बारह आएगा। देखिए तो दो पहला अंक, चार दूसरा अंक, छः तीसरा अंक, आठ चौथा टर्म, दस पांचवा टर्म, बारह छठा टर्म है कि नहीं। तो आपको इसके लिए ए फाइव के जनरेशन की जरूरत पड़ा नहीं पड़ा, सीधे आप डी को पता है, ए पता है, फटाक से कोई भी अंक निकाल सकते हैं, ठीक है, यही करना है। तो एक, एक होता है इसमें लास्ट टर्म, एन टर्म होता है, यानी कि सीधे आपसे कोई पूछ दे कि इसका लास्ट टर्म क्या होगा, तो आपको कुछ निकालना नहीं है, बस करना क्या है, सॉरी इसका एन टर्म कितना होगा अगर लास्ट टर्म ये है, समझिए। जैसे मान लीजिए कोई आपसे बोला कि दो चार डिग्री डिग्री करते करते बासठ तक है, ठीक है, आपको पता नहीं इसमें टोटल कितना टर्म है, जैसे कि एक दो तीन जो है ना, कितना टर्म टोटल है, तो क्या करना क्या है इसके लिए सीधे आप क्या कीजिए बासठ डाल दीजिए, एल के जब एल होता है लास्ट टर्म, बासठ माइनस एन नहीं पता ना, N minus one into D हो गया सीधे, इससे बन जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको समझाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के थ्रू इस क्वेश्चन, इस फॉर्मूला का क्या महत्व है। फॉर्मूला है A N is equal to A plus N minus one into D. पहले जो हम लोग पढ़ते थे कि A six is equal to A five plus D, इसको आप भूल जाइए। अब क्या पढ़िएगा, A six is equal to A plus five D, यहाँ छः रहेगा तो यहाँ फाइव हो जाएगा। कोई आपसे पूछ दे ए एटी एट कभी हो जाएगा तो बोलिएगा A eighty eight equal to A plus eighty seven D, ठीक है, सिंपल भाषा में। चलिए क्वेश्चन कहता है कि थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व करते करते एक सौ ग्यारह तक गया हुआ है, how many term, इसमें कितना टर्म है टोटल। तो देखिए इस फॉर्मूला में क्या करना है, आपको पता है कि लास्ट टर्म कितना है, एक सौ उन्नीस, सॉरी एक सौ ग्यारह, लिख दीजिए one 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 is equal to, यानी कि ए एन पता चल गया, एन क्या होता है A plus N minus one into D होता है। आपको ए पता है नहीं, फर्स्ट टर्म पता है कितना है, थ्री है, प्लस एन यानी कि हमको नहीं पता है कितना टर्म है, एन माइनस वन डी कितना है? थ्री थ्री तीन में तीन जो है छः छः में तीन नौ। डी निकाल निकाल सकते हैं ना, ठीक। कौन टर्म में से कोई अगला टर्म में से पिछला टर्म घटा दीजिए, नौ में छः कितना कितना बचा? तीन बचा, यानी कि थ्री होगा। तो यहाँ पे क्या समझ में आया कि एक सौ ग्यारह is equal to three plus n minus one into three, ठीक है। चूंकि यहाँ पे टर्म पूछ लिया इसलिए हमको एन रखना पड़ रहा है, नहीं तो नहीं रखना पड़ता, ठीक है। चलिए तो क्या हो जाता है, यहाँ से क्या हो जाएगा three plus three into n कितना हो जाएगा थ्री एन माइनस थ्री कट गया, तो एक सौ ग्यारह is equal to three n, therefore n is equal to कितना हो जाएगा, एन is equal to तीन से काटेंगे तो कितना होगा, तीन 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 नौ, दो एक तीन तीन सताईस, यानी कि थर्टी सेवन, यानी कि थर्टी सेवन, यानी कि तीन से लेकर के एक सौ ग्यारह के बीच में सैंतीस अंक है, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, पाँच अंक, करते करते सैंतीस अंक पर जाके तब तो हमें एक सौ ग्यारह पे पहुंचेंगे, ठीक है। तो समझ गए, एन निकालना मतलब कि टर्म निकालना हो गया, समझ गए। अगला टर्म पूछता है कि ऐसा, ऐसा क्वेश्चन क्या पूछता है कि अगर कुछ लिखा हुआ है ऐसा twenty one, eighteen, fifteen dot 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 पूछता है कि क्या एटी वन जो आएगा माइनस एटी वन इसका टर्म है कि नहीं, यानी क्या इस पूरे सीक्वेंस में माइनस एटी वन आता है कि नहीं आता है, ये हमें पता करना है। पता करने के लिए क्या करेंगे, हमें पता है ए वन ट्वेंटी वन है, हमें डी पता हो जाएगा, किसी को माइनस कर देंगे, किसी को माइनस कर देंगे तो डी पता चल जाएगा। तो हम अगर हम लोग एटी माइनस सेवन करते हैं तो पता चल गया कि माइनस थ्री डी है, ठीक है। अरे अठारह में से माइनस तीन घटाएंगे तब ये डी आएगा, अरे नहीं समझे, इक्कीस में से तीन घटा होगा तभी ना माइनस अठारह आया, अठारह में से तीन माइनस तीन घटा होगा तभी ना पंद्रह आया, यानी कि डी कितना है माइनस थ्री। तो फॉर्मूला क्या जानते हैं हम लोग, A N is equal to A plus N minus one into D जानते हैं। एन पूछ रहा है कि क्या माइनस एटी वन, ठीक है लिख दिए, टर्म है कि नहीं, ए कितना है ट्वेंटी वन का, और कितना टर्म होगा तो हमें नहीं पता है, डी पता है माइनस थ्री, क्या करेंगे अब सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे देखिएगा, ट्वेंटी वन रहने दीजिए, यहाँ पे क्या है minus three, minus three into n कितना हो जाएगा माइनस थ्री एन, और minus three into minus one कितना हो जाएगा प्लस थ्री। तो minus eighty one is equal to twenty one minus three plus three, यानी कि minus eighty one is equal to minus three n plus twenty four, अरे इक्कीस तीन चौबीस, तो फिर इधर, इधर ले आएंगे ट्वेंटी फोर के, तो क्या हो जाएगा minus eighty one minus twenty four is equal to minus three n, अरे चौबीस प्लस में इधर आके माइनस होगा, कितना हो गया वन हंड्रेड फाइव हो गया, तो क्या हो जाएगा minus one zero five is equal to minus three n, क्या हो जाएगा minus one zero five is equal to minus three n. ये तो सोल्यूशन आप कर लीजिएगा ना। अब देखिए यहाँ भी माइनस यहाँ भी माइनस, तो क्या हो जाएगा प्लस थ्री से कटेंगे कितना हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, यानी कि n is equal to thirty five, यानी कि इसका जो इक्यासी माइनस इक्यासी है ना, इसका टर्म भी है और टर्म कितना नंबर का है। इसमें क्या समझ में आया कि माइनस एटी वन जो है दोस्त, माइनस एटी वन इस एपी का कोई मेंबर भी है और माइनस एटी वन जो है ना थर्टी फाइव टर्म पे आता है, यानी कि अगर हम लोग इक्कीस अठारह पंद्रह बारह करते जाएंगे तो जो थर्टी फाइव टर्म होगा ना वो माइनस एटी वन आएगा, समझ गए। यही इस क्वेश्चन का सार था। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं क्या है, देखिएगा।
कि determine the general term of an AP whose seven term is minus one and sixteen term is seventeen. ये क्वेश्चन थोड़ा समझने लायक क्वेश्चन है। क्या कहता देखिए कि ऐसा आप जनरल टर्म बताइए जिसका एपी जो है सतवां टर्म जो है वो माइनस वन है, यानी कि सेवन ए सेवन जो है वो कितना है माइनस वन है, और ए सिक्सटीन जो है वो कितना है सेवनटीन है। ऐसा कोई आप टर्म बताइए, ऐसा कोई आप जनरल टर्म बताइए। इसके लिए आपको क्या करना है, आप जानते हैं कि ए सेवन आपको बताया है क्या होता है, ए प्लस सिक्स डी बताया है ना। उसी तरह आपको बताया है कि ए सिक्सटीन क्या होता है, A plus five D, sorry A plus fifteen D, ठीक है। तो अगर आप इस तरह से चलते, पुरनका मेथड चलते, यानी कि A seven equal to A six plus D या A sixteen equal to A fifteen plus D, ये भी बताए थे। तो आपको इसके लिए पहले आपको ए सिक्स पता होना चाहिए था, इसके लिए आपको ए फिफ्टीन पता होना चाहिए था। लेकिन अब क्या है, हम जो फॉर्मूला बताया है इसमें क्या है, सिर्फ पहला टर्म पता है तो डी पता है तो सब कुछ निकाल लीजिएगा। यहाँ पे तो पहले ए सिक्स पता करना होगा, तो ये तरीका क्या होगा, नहीं चलेगा, ठीक है। हम लोग किस तरह का अपनाएंगे, इस तरह का अपने तरीका को अपनाएंगे कि जहाँ पे ए सेवन क्या होता है, S A plus six D, A seventeen क्या होता है, ए सिक्सटीन क्या होता है, ए प्लस फिफ्टीन डी, ठीक है। क्वेश्चन दिया है कि सतवां टर्म जो है माइनस वन है और सोलहवां टर्म जो है सत्रह है। तो हम जान गए कि ए प्लस सिक्स डी जो होगा, यानी कि अगर छः बार डी को मल्टीप्लाई करेंगे और ए रखे रहेंगे तो क्या मिल जाएगा, माइनस वन मिल जाएगा। ए प्लस फिफ्टीन डी जो होगा वो क्या मिलेगा हमें, सेवनटीन मिल जाएगा। और आपको डी में भी कन्फ्यूजन है, समझिएगा, फॉर्मूला फिर समझाते हैं। देखिए दो चार छः आठ रहेगा तो अब एक बार दो जोड़े तो चार मिला, एक बार और दो जोड़ेगा तो छः मिलेगा कि नहीं, यानी कि two into two times two करेगा तो सिक्स मिलेगा कि नहीं, दो दो चार प्लस दो छः, तीन बार करेंगे तो क्या मिल रहा है, टू थ्री जा सिक्स प्लस टू एट मिल जा रहा है। यानी कि डी को एक बार गुना करेंगे तो दूसरा टर्म मिलेगा, दो बार गुना करेंगे तीसरा टर्म मिलेगा, तीन बार करेंगे चौथा टर्म मिलेगा, चार बार करेंगे पांचवा टर्म मिलेगा, यानी कि चार बार करेंगे पांचवा टर्म मिलेगा, पांच बार करेंगे छठा टर्म मिलेगा, समझ में आ रहा है। उसी तरह छः बार करेंगे सातवां टर्म मिलेगा, पंद्रह बार करेंगे सोलहवां टर्म मिलेगा, समझे। एक टर्म ज़्यादा मिलेगा जितना बार डी मल्टीप्लाई, क्योंकि एक टर्म जो पहले से ए तो जोड़ा हुआ है ना, इस कारण से, ठीक है, समझे। अब क्या करना है हमें, ऐसे करने से क्या करना है हमें, एक चीज़ समझ में आ गया कि यहाँ से अगर हम लोग डी हटा लें, हम लोग ऐसे मान लीजिए दोनों क्वेश्चन को घटा दें, अगर ए कट जाएगा, सिर्फ हमको डी निकल जाएगा कि नहीं निकल जाएगा, समझे कि नहीं समझे। क्या करेंगे, इस टर्म में से इस टर्म को घटा देंगे, घटाएंगे तो क्या होगा देखिएगा, A plus fifteen D minus A plus six D equal to सत्रह minus minus one, A minus A cut गया, पंद्रह डी माइनस सिक्स डी कितना हो जाएगा नाइन डी, और seventeen minus minus plus eighteen, यानी कि डी इजकल टू कितना हो जाएगा नाइन टू जा eighteen, D equal to T मिल गया। तो डी जैसे टू मिल गया आपको, जैसे डी टू मिल गया, और आप इस फॉर्मूला में डालिएगा, देखिए यहाँ पे आपको डी टू मिल गया तो सिक्स पता है, यहाँ पे टू डाल दिए, माइनस वन पता है, ए निकल जाएगा। ए कितना हो जाएगा, माइनस वन और माइनस बारह, यानी कि ए इक्वल टू कितना हो जाएगा, माइनस तेरह। अरे छः दूनी बारह और उधर जाके तो माइनस माइनस वन पहले से था तो कितना हो जाएगा, माइनस तेरह। तो हमें ए कितना मिल गया, माइनस तेरह मिल गया। अच्छा अब पूछ रहा था क्या, हमसे पूछता है इसका जनरल टर्म लिख दीजिए। तो जनरल टर्म लिखना कितना आसान है ना, देखिए तो बताइए तो। और करना क्या है, देखिए आपको ए पता है माइनस तेरह, आपको डी पता है टू। जनरल टर्म होता क्या है, होता है A N is equal to A plus N minus one into D. Sorry general term होता है क्या, A N is equal to A N minus one plus D. ठीक है, जो भी होता है यहाँ पे देखिए क्या होता है, ए प्लस एन माइनस जो भी फॉर्मूला आपको लगाना है वही लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको जनरल टर्म कैसे लिखिएगा कि लास्ट टर्म क्या हो जाएगा, A N is equal to A पता हमें माइनस तेरह, ठीक है, कोई और कल पेन ले लेता हूँ, इसमें नहीं दिखेगा, black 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 full black हो जाएगा। देखिए ए एन is equal to क्या हो जाएगा, A plus N minus one into D. हमें ए पता है माइनस तेरह प्लस एन माइनस वन और डी पता है कितना टू, सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस तेरह plus two N minus two, यानी कि टू एन माइनस पंद्रह। ये हमारा जनरल टर्म है। अब देखिए जनरल टर्म होता क्या है, देखिए इसका कितना फायदा है जनरल टर्म का। आपको पता रहेगा कि A N is equal to two N minus fifteen है। आपसे कोई पूछे ए वन बताइए तो क्या हो जाएगा, A one is equal to two into one plus minus fifteen. N के जब वन डालें तो यहाँ पे इनके जब वन डाल दीजिएगा तो क्या मिलेगा, दो माइनस पंद्रह कितना होगा, माइनस तेरह, यानी कि ए वन ए जो था माइनस तेरह था है। आपसे अगला टर्म पूछे तो क्या हो जाएगा, ए टू, ए टू क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर माइनस फिफ्टीन, यानी कितना हो जाएगा, माइनस इलेवन। ऐसा क्यों हो गया, देखिए आपको डी पता है, डी टू है। अगर आप लोग ए टू निकालने के लिए ये भी जानते हैं, A plus D, A one plus D जानते हैं ना, ए वन माइनस तेरह था, डी टू था, कितना मिलेगा, माइनस इलेवन। या आप ऐसे भी कर सकते हैं, A four is equal to A plus two D, या, या ए थ्री प्लस डी, या तो तीन बार ए कर, ए करके डी को जोड़ दीजिए, एक बार रहने दीजिए, दो बार डी जोड़ दीजिए, बात बराबर है। नहीं समझे बात, समझिएगा, दो चार छः आठ है तो या तो चौथा टर्म निकालने के लिए ए थ्री करके डी जोड़ दीजिए, यानी कि छः निकाल के तब दो, दो डी जोड़ दीजिए, या ए में तीन बार डी जोड़ दीजिए, ए में दो में तीन बार डी जोड़ दीजिए, तीन दूना छः, छः दो आठ हो गया। बस समझे, बात तो बराबर ही है, कहने का तरीका है अलग, क्योंकि आपको एग्जाम में क्या करना है, थोड़ा सतर्की अपनाना है। और आप कैसे करिएगा कि A N is equal to A N minus one plus D, जो जिंदगी भर लगा जाएगा क्वेश्चन बनाने में, और आप ऐसे कीजिएगा A N is equal to A plus N minus one into D, तो आपको फर्स्ट होगा, क्वेश्चन बनाना आसान होगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कहता है कि how many numbers of two digit are divisible by seven. दो डिजिट का ऐसा कितना नंबर जो सात से डिविजिबल है। ऐसे ऐसे क्वेश्चन को आप चुटकी में हेल्प कर सकते हैं, कैसे समझिएगा। पहले बताइए कि दो डिजिट का नंबर शुरू कहाँ से होता है, दस से, because नौ तो पहला, नौ वाला तो क्या है, सिंगल डिजिट है, तो डबल डिजिट शुरू होता है दस से। दस से कहाँ तक जाता है, दस से जाते जाते कहाँ तक जाता है, नाइन्टी नाइन तक जाता है, because hundred तो क्या होगा, थ्री डिजिट हो गया। तो इतना में बताइए आप, इतना में आपको क्या लगता है कि सात से डिविजिबल होने वाला कौन कौन अंक है? सात कम सात, सात दूनी चौदह, यानी कि पहला तो चौदह मिल जाएगा, हमें पहला अंक मिल गया चौदह, फिर सात तिरी इक्कीस, सात चौका अट्ठाईस, करते करते चौदह सत्ते अंठानवे तक मिलेगा हमें जो डिवाइड होता है, होगा ना। यानी कि अंठानवे तक, और आपको नहीं समझ आता है, तो मान लीजिए निन्यानवे है तो आपको ये तो पकड़ लिए कि यहाँ चौदह शुरू होगा, यहाँ इक्कीस होगा, लेकिन हमको लास्ट पता नहीं चल रहा था, क्या कीजिएगा नाइन्टी नाइन को ना आप सात से भाग दीजिए, क्या निकलेगा देखिए, काटिएगा, सेवन वन जा सेवन टू नाइन, यानी सेवन फोर जा एटीन, यानी कि अंठानवे के बाद एक बच जाएगा ना रिमाइंडर, आप एक को घटा लीजिए नाइन्टी नाइन में से क्या बचा नाइन्टी एट, यानी कि नाइन्टी एट रहता तो फोर्टीन टाइम से पूरा कट जाता, यानी कि इसका लास्ट टर्म क्या है नाइन्टी एट, यानी कि fourteen comma twenty one comma dot dot ninety eight तक गया हुआ है ये, ये सीक्वेंस, ठीक है। अब बोलता है कि टोटल टर्म कितना है जो कि सात से डिविजिबल है, तो क्या बोलेंगे, हमें पता है A N equal to A plus N minus one into D, पता है फॉर्मूला। एन मतलब लास्ट टर्म कितना है नाइन्टी एट, ए कितना है fourteen plus N minus one और डी कितना है देखिए तो चौदह सात इक्कीस, इक्कीस सात अट्ठाईस, सात का डिफरेंस है, ठीक है। जैसे फॉर्मूला में डालेंगे तो क्या हो जाएगा ninety eight is equal to ninety eight is equal to fourteen plus seven into N seven N और seven into minus one seven, ठीक है। सेवन फोर्टीन में से सेवन के कितना हो जाएगा माइनस सेवन, अरे फोर्टीन माइनस सेवन कितना हो जाएगा सेवन, देखिए तो नाइन्टी एट। तो अगर हम लोग क्या करेंगे समझिए, यहाँ पे ninety eight fourteen minus seven कितना हो जाएगा सेवन, यानी कि seven N plus seven is equal to ninety eight, या सेवन माइनस में आएगा seven is equal to ninety one, seven N, seven N is equal to ninety one और एन is equal to कितना हो जाएगा नाइन्टी वन बाई सेवन, यानी कि वन थ्री, तेरह सौ इक्यानवे, ठीक है। यानी कि तेरह बार, यानी कि फोर्टीन से लेकर के लेकर के नाइन्टी एट के बीच में तेरह टर्म ऐसा है जो कि सात से डिविजिबल है, ठीक है। या ऐसे बोल सकते हैं कि टोटल जो है तेरह टर्म ऐसा है दस से लेकर के नाइन्टी एट के बीच में, नाइन्टी नाइन के बीच में, जो कि सात से डिविजिबल होगा। वो टर्म कौन कौन है, चौदह, इक्कीस, अट्ठाईस, पैंतीस, बयालीस, ऐसे करके आप उनचास, चौवन, ऐसा क्या है, जो भी है जितना नंबर है क्या है हमारा सेवन से जो है डिविजिबल है, सॉरी छप्पन, चौवन नहीं होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, determine the tenth term from the end of the A P. आपको बताना है दसवां टर्म पीछे से, एंड से बताना है दसवां टर्म क्या होगा। तो इसके लिए तरीका क्या है समझिएगा कि आपको पता है एल क्या है हमारा लास्ट टर्म जो कि है दो सौ चौवन, वो क्या हो जाएगा, फर्स्ट टर्म बन जाएगा। जिसको हमको क्या करना है, एपी को पीछे से देखना है। और हम लोग ऐसे देख रहे थे, मान लीजिए दो चार छः आठ है, और हमको देखना है कैसे आठ छः चार दो, उल्टा देखना है। तो सीक्वेंस था four nine fourteen dot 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 twenty two hundred fifty four. और हमें क्या देखना है, two fifty four dot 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 four तक जाना है, उल्टा जाना है, ठीक है। आप एक समझिए, चार में कितने जोड़े तो पाँच नौ हुआ है, पाँच जोड़े तो नौ हुआ है, नौ में कितने जोड़े पाँच जोड़े तो चौदह हुआ है, यानी इधर से पाँच जोड़ते जाएँ तब जाके दो सौ चौवन हुआ है, और इधर से पाँच घटाते जाएंगे तो आगे वाला टर्म मिलते जाएगा। जैसे समझिएगा, यहाँ पे चौदह में से पाँच घटा तो नौ मिला, नौ में पाँच घटा चार मिला, उसी तरह दो सौ चौवन में से पाँच घटा देंगे तो कितना मिलेगा, टू फोर्टी नाइन, अगला पाँच घटा कितना मिलेगा, टू फोर्टी फोर। यानी कि हमें क्या मालूम चल गया, इस सीक्वेंस को फॉलो करना है, इस सीक्वेंस को सॉल्व करना है। यानी कि इधर से पाँच जोड़ते जा रहे हैं तो अगला टर्म मिल रहा है, तो उधर से पाँच घटाते जाएंगे तो अगला टर्म मिलेगा, ठीक है। अगर आपको नहीं पता ये सब कुछ भी तो आपको कुछ नहीं करना, करना यही है सिर्फ। एल का फॉर्मूला क्या जानते हैं, A plus N minus one into D. L बोलिए चाहे ए एन बोलिए, लास्ट टर्म वही होता है। इसका लास्ट टर्म कितना पता है हमें, फोर पता है, ठीक है। अरे उल्टा लिख लास्ट टर्म फोर पता चल गया कि नहीं, नहीं समझ रहे हैं बात, समझिएगा। आपको ए पता है, ठीक है, ए कितना हो जाएगा, ए एन इक्वल टू क्या होता है, A plus N minus one into D, ठीक है। ए पता है two fifty four, first term two fifty four पता है। एन कितना है आपका, एन टेन है, अरे दसवां टर्म पूछ रहा है ना पीछे से, एन कितना है, टेन है, ये माइनस वन हो गया, और डी कितना है, माइनस फाइव है। नहीं समझे बात, क्यों, क्यों डी माइनस फाइव है, because इधर से डी प्लस फाइव है, इधर से डी माइनस फाइव नहीं होगा, ठीक होगा। तो आपको ए पता चल गया, फर्स्ट टर्म कितना है टू फिफ्टी फोर, डी कितना है माइनस फाइव है ना, है ना माइनस फाइव। चलिए अब हमको पता है तो क्या हो जाएगा, यहाँ से डी अगर माइनस फाइव डालेंगे तो क्या हो जाएगा टू हंड्रेड नाइन, यानी कि उधर से चलते समय दसवां टर्म क्या होगा टू हंड्रेड नाइन हो जाएगा। जैसे इनके जब टेन डालेंगे, हमको टेन टर्म पूछ रहा था, तो लास्ट टर्म क्या मिल गया हमें टू जीरो नाइन, यानी कि दो सौ चौवन होगा, ठीक है। पहला टर्म अगर है फिर क्या हो जाएगा दो सौ उनचास हो जाएगा, फिर दो सौ पैंतालीस हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा दो सौ चालीस हो जाएगा। डॉट डॉट कर देंगे, दसवां टर्म क्या मिल जाएगा हमें दो सौ नौ मिल जाएगा। समझे कि नहीं समझे? समझ गए सर। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्या हमारा लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन है इस टर्म का, इस मतलब कि इस टॉपिक का। The taxi fare after each kilometre when the fare is start is rupees पंद्रह for the first kilometre and eight rupee for each additional kilometre does not form an AP as the total fare after each kilometre is fifteen eight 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 eight. Is the statement true? Give reason. Driver एक, एक टैक्सी फेयर क्या कहता है कि अगर आप उसके टैक्सी में बैठिएगा तो बैठने का आपको पंद्रह रुपया देना पड़ेगा और हर एक किलोमीटर का आठ आठ रुपया देना पड़ेगा, ठीक है। बैठने का पंद्रह रुपया और हर एक किलोमीटर का कितना देना होगा आपको आठ आठ रुपया देना पड़ेगा। तो क्या ये सीक्वेंस जो है ऐसा होगा कि आपको पहला किलोमीटर के लिए पंद्रह, दूसरा किलोमीटर के लिए आठ, आठ रुपया देना पड़ेगा, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। अब क्या करना पड़ेगा, बैठे तक वो देना होगा पंद्रह रुपया, एक किलोमीटर का देना पड़ेगा पंद्रह प्लस आठ रुपया, दो किलोमीटर का तो क्या देना पड़ेगा पंद्रह प्लस टू इंटू आठ रुपया, या फिर ऐसा समझिए एक बार दिए पंद्रह रुपया, एक किलोमीटर का तो पंद्रह प्लस आठ रुपया, दो किलोमीटर का तो पंद्रह प्लस आठ प्लस आठ रुपया, तीन किलोमीटर का तो पंद्रह प्लस आठ प्लस आठ प्लस आठ रुपया, ठीक है। ऐसा समझिए या ऐसे समझिए पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस एट कॉमा पंद्रह plus two eight two into eight, दो बार दो किलोमीटर के आठ रुपये से, तीन किलोमीटर के आठ रुपये से, चार किलोमीटर के आठ रुपये से, ऐसा समझिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या समझ में आया कि पंद्रह क्या है हमारा ए है और आठ सब क्या है हमारा डी है, यानी कि आठ हमारा डी है कि नहीं, यानी कि एक बार पंद्रह रुपये लिए तो अगला किलोमीटर के लिए पंद्रह प्लस आठ देना होगा, अगला किलोमीटर के लिए पंद्रह प्लस टू आठ प्लस आठ देना होगा, यानी हटा के देखेंगे तो आठ का डिफरेंस है, आठ का डिफरेंस है, डी कितना मिला हमें एट ही मिला। तो क्या समझ में आया हमें कि ए is equal to पंद्रह, ए है हमारा, ये ए प्लस डी है यानी कि eight, D is equal to eight है, ए प्लस टू डी है यानी कि दो किलोमीटर गए, ए प्लस थ्री डी है यानी कि तीन किलोमीटर गए आठ रुपये के खर्चा से, और पंद्रह रुपये तो लेगा ही लेगा टैक्सी में बैठे उसका, ठीक है। तो ये जो सीक्वेंस है पंद्रह आठ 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 वाला, ये वाला बात गलत है, no this is not sequence. Sequence कैसा होगा, पंद्रह कॉमा पंद्रह प्लस आठ कॉमा पंद्रह प्लस आठ प्लस आठ मतलब ऐसे करेंगे तो घाटा लग जाएगा ना टेंपो वाला को, पिटोगा भी आपको <laughs> ऐसे कीजिएगा तो। ऐसा क्या होगा कि आदमी चढ़ेगा चढ़ेगा एक किलोमीटर का आठ रुपया देगा, और अगला किलोमीटर का अगला किलोमीटर जाएगा तभी आठ रुपया देगा, अगला जाएगा तभी आठ रुपया देगा, लेकिन ऐसा तो होगा नहीं। आप एक किलोमीटर का तो आठ रुपया देना होगा, दो किलोमीटर का तो सोलह रुपया देना होगा, तीन किलोमीटर का चौबीस रुपया देना पड़ेगा, मतलब कि eight into two into eight comma three into eight four into eight five into eight, अब प्लस पंद्रह रुपया तो टैक्सी में बैठे उसका देना ही देना है, ठीक है। चाहे आप बीस किलोमीटर जाइए चाहे पचास किलोमीटर, उसका मतलब नहीं है। किलोमीटर जाइएगा तो आठ रुपये खर्चा लगेगा और टेंपो में बैठा है आपको पंद्रह रुपया लगेगा, ठीक है। समझ गए, समझ गए सर। चलिए ये हो गया आपका टॉपिक टू खत्म, जो कि था एनथ टर्म। अब आता है sum of first n term of AP, कि आपका बताइए कि sum of first n term of AP क्या होगा, इस पे बात करेंगे हम लोग, लेकिन फिलहाल समझते हैं क्या sum of first n term AP में क्या क्या टर्म आते हैं उसके बारे में, यानी कि एस एन क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। चलिए, तो ये first term of an AP be A, अगर मान लेते हैं कि एपी का फर्स्ट टर्म क्या है, ए है, and its common difference is D, अगर कॉमन डिफरेंस डी है then the sum of its all n term S N is given by formula. अगर मान लीजिए आपसे ऐसा पूछा, इसमें क्या है सम ऑफ फर्स्ट एन टर्म में, मान लीजिए ऐसे पूछा two plus four plus six plus eight plus dot dot thirty two तक कितना होगा, जोड़ के बताइए। ऐसे के लिए आप क्या कीजिएगा, अभी तो पहले टर्म निकालना था, अब जोड़ ऐसा रहा तो क्या कीजिएगा, अगर ऐसा क्वेश्चन आए एग्जाम में आपके, उसके लिए क्या तरीका है, तरीका क्या है कि आप जानिए कि सम ऑफ एन टर्म, यानी कि एन टर्म मान लीजिए कि पांचवा टर्म, छठा टर्म, सातवां टर्म, कोई भी टर्म होता है, इस टर्म का फॉर्मूला क्या है, N by two two A plus N minus one into D, N by two two A plus N minus one into D, ठीक है, फॉर्मूला है। और इस फॉर्मूला को और छोटा करने का क्या तरीका है, क्या बताइए, टू ए है तो आप लिख सकते हैं टू ए को A plus A plus N minus one into D, अच्छा A plus N minus one D कुछ बताए थे अभी तक, एन होता है कि नहीं, N equal to A plus N minus one D, तो इसको लिख सकते हैं A plus A N, N by two A plus A N, ये बताए थे। ए एन को कभी कभी एल भी लिखा जाता है, यानी ए एन क्या हमारा लास्ट टर्म है उसको एल भी लिखा जाता है, यानी कि N by two A plus L होता है। यानी कब से वैसा पूछ दे कि two plus four plus six plus eight, यानी कि चार टर्म इसमें है, तो इसका जोड़ क्या होगा, तो क्या बोलिएगा एस फोर, यानी कि चौथा टर्म क्या हो जाएगा फोर बाई टू यानी N by two, A, A कितना है टू प्लस एल यानी कि लास्ट टर्म कितना है एट, आठ दो दस, दस दूना बीस हुआ कि नहीं, टू टू जा फोर और आठ दो दस दूना बीस, देखिए तो आठ चार बारह, बारह छः अठारह, अठारह दो बीस, यानी क्या होगा ऐसे जोड़ के देख सकते हैं आप। तो ये तीन फार्मूला जो है इसका आप ले लीजिए स्क्रीनशॉट, ये इसको आप लिख कर रख लीजिए। एसन का फार्मूला क्या होता है N by two, two A plus N minus one D, वहाँ से हम लोग ए अलग कर लेते क्या हो जाएगा ए प्लस एन या ए प्लस एल, यानी कि sum of N term of A P क्या हो जाएगा N by two first term plus last term. अगर आपको लास्ट टर्म पता नहीं रहेगा तब लगाइएगा आप two A into N plus one minus one into D, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन का आता है कि find the sum of the first twenty two term of A P eight three minus two. और आपको ऐसा क्वेश्चन रहे कि find the sum of the eight twenty two term, बाईसवां टर्म बताइए। इसमें देखिए तो इस सीक्वेंस में आपको बाईसवां टर्म पता ही नहीं है। देखिए तो एट थ्री माइनस टू खत्म हो गया, उसका आपको बताना है बाईसवां टर्म तक एक जोड़ बताना है। तो क्या कीजिएगा, एन के जब डाल दिए ट्वेंटी टू, जैसे आप डाले एन के जगह पे ट्वेंटी टू, देखिए यहाँ पे वेट अ मिनट, जैसे डाले आप एन के जगह पे ट्वेंटी टू, यहाँ पे ए के जगह पे पहला टर्म क्या हो जाएगा एट हो जाएगा, तो ए के जगह पे एट डाल दिए, ट्वेंटी टू माइनस वन यानी कि एन के जगह पे ट्वेंटी टू माइनस वन कर दिए। आपको डी पता है, देखिए तो आठ में से पाँच गया तीन, अरे निकाल लीजिए ना, पिछले में से अगला टर्म निकाल लीजिए, यानी क्या कर रहे हैं पाँच माइनस किए तभी तो तीन आया, पाँच माइनस किए तभी तो माइनस दो आया, यानी कि डी के जगह पे क्या डालिएगा माइनस फाइव डालिएगा। जैसे ही डी के जगह माइनस फाइव डालिएगा, आपको एन पता था तो एन डाल दिए, ए पता था ए डाल दिए, एन पता था एन डाल दिए, डी पता था माइनस फाइव डाल दिए, सॉल्व कर लीजिए। सॉल्व करके क्या हो जाएगा इलेवन टू या ट्वेंटी टू, इलेवन, आठ दूना सोलह, सोलह, twenty one minus twenty two minus twenty one, twenty one हो जाएगा, और इंटू माइनस फाइव, इक्कीस पच्चीस एक सौ पाँच होता है, तो क्या हो जाएगा ग्यारह इंटू सोलह माइनस एक सौ पाँच, यानी कि ग्यारह into minus eighty nine, solve करके क्या आ गया माइनस नाइन सेवन नाइन। यानी कि अगर हम लोग eight plus three plus minus two plus minus one तक माइनस आपको कितना हो जाएगा माइनस सात बारह सेवन तक जाएंगे, तो ऐसे करने से क्या हो जाएगा हमें क्या मिल जाएगा नाइन सेवन नाइन, यानी कि माइनस नाइन सेवन नाइन तक हमें जोड़ करने से मिलेगा। उसी तरह आपसे कोई पूछ दे sum of all natural number, बताइए कि one plus two plus three plus four plus करते करते टेन तक कितना होगा, या हंड्रेड तक कितना होगा, या वन थाउजेंड तक कितना होगा, तो क्या कीजिएगा, फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला है N into N plus one by two, एकदम सिंपल फार्मूला। मतलब देखिए आपसे कोई पूछ दे कि भाई बताओ एक से लेकर के दस तक का जोड़ क्या होगा, तो क्या बोलिएगा, N into N plus one by two, यानी कि दस इंटू दस प्लस वन बाई दो, यानी कि दस इंटू ग्यारह बाई दो, यानी कि दो पचे दस, यानी कि ग्यारह पचे पचपन। आप जोड़ के देख लीजिए, ten plus nine plus eight plus seven plus six plus four five plus four plus three plus two plus one equal to fifty five होगा, ठीक है। ऐसे आपसे पूछ दे कि वन से लेकर बीस तक कितना होगा, तो क्या करिएगा, twenty plus twenty one, twenty into twenty one by two, N into plus one by two, यानी कि twenty into twenty one by two, thirty तक थर्टी, थर्टी तक पूछे क्या बोलेगा, thirty into thirty one plus by two, जो करना है फॉर्मूला क्या है, N into N plus one by two है, ठीक है। अगला क्वेश्चन समझते हैं क्या है कि find the sum of the first twenty four term of AP whose nth term is given by n is equal to three plus two n, ठीक है। देखिए आपको ए एन दिया हुआ है थ्री प्लस टू एन, ठीक है। आप यहाँ से ए वन निकाल सकते हैं, ए वन कितना हो जाएगा, three plus two into one, A one डाले तो यहाँ भी वन डालेंगे, क्या हो जाएगा three two three two five हो जाएगा। ए टू निकालिए, ए टू कितना हो जाएगा, three plus two into two, यानी कि दो दूना चार और तीन सात हो जाएगा, यानी कि डी कितना है, टू का डिफरेंस है, यानी कि हमें डी मिल गया टू, ठीक है। और डी नहीं भी मिला तो हम एक और फॉर्मूला जानते हैं कि S N is equal to N by two A plus A N, हमें मिल गया N by two A, A कितना है हमारा, ए मिला है हमें, ए वन निकाले ना, फाइव मिला है, और पूछा क्या ट्वेंटी फोर निकालना है, तो ट्वेंटी फोर डालेंगे तो क्या हो जाएगा, twenty four equal to three plus twenty four डालेंगे तो क्या होगा, चौबीस दूना अड़तालीस तीन इक्यावन। नहीं समझ बात, फिर समझिएगा। हमें ए एन दिया था थ्री प्लस टू एन, पूछ रहा था कि चौबीसवां टर्म तक का जोड़ क्या होगा, सम क्या होगा, तो बोले ए वन निकाल लीजिए, ए वन क्या हो जाएगा three plus two into one यानी कि फाइव। उसी तरह ए ट्वेंटी फोर क्या हो जाएगा, three plus two into twenty four, चौबीस दूना अड़तालीस तीन इक्यावन हो जाएगा, यानी पाँच और इक्यावन। तो हम जानते हैं एस एन का formula N by two A plus A N, A पता है फाइव, एन पता है twenty fifty one, fifty one निकाले ना फिफ्टी वन, और एन एन कितना दिया था चौबीस बाई दो, काट दीजिए बारह, यहाँ से क्या मिलेगा फिफ्टी सिक्स, यानी कि बारह इंटू फिफ्टी सिक्स, यानी कि बारह छक बहत्तर के दो हाथ में सात, बारह पंचे साठ, सात सड़सठ, यानी कि सिक्स सेवेंटी टू। समझे क्या किए, समझे कि नहीं समझे? बारह छक बहत्तर के दो हाथ में सात, बारह पंचे साठ हाथ सात सड़सठ, फटाक से गुना कर लिए, ठीक है। इस तरह से क्या कर सकते हैं आप क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन जो आता है अगला टाइप का वो है thirteen number type. Thirteen number type क्या कहता है कि if the sum of the first ten term of an AP is one forty, अगर दस टर्म का सम जो है एक सौ चालीस है, sum of first sixteen term is three twenty, अगर सम जो है सोलह टर्म का जो है सम जो है तीन सौ बीस है, तो बताइए sum of first M term क्या होगा। ठीक है, पहला आप बता दीजिए कि सम ऑफ एम टर्म क्या हो जाएगा, उसके बारे में बता दीजिए। तो क्वेश्चन कहता है कि दसवां टर्म आपको पता है तो लिख दीजिए एस टेन इक्वल टू क्या हो जाएगा, ten by two, two A plus ten minus one into D. तो आपको दिया है एक सौ चालीस दिया है ये, अच्छा काट के क्या हो जाएगा फाइव, यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन डी, यानी कि two in two A plus nine D, यहाँ से काट दिया तो क्या हो जाएगा two A plus nine D, two A plus nine D is equal to one forty by five हो जाएगा। वन फोर्टी यहाँ था, अब पाँच यहाँ पे कट के आया तो पाँच से काट देंगे इसको, ठीक है, नहीं समझे फिर समझिएगा, टू फाइव या टेन, ठीक है, तो क्या हो जाएगा फाइव से यहाँ पे कटेगा नहीं, जब भी इधर ऊपर पड़ता है तो ऊपर ऊपर कट जाता है, तो two A plus nine D, two A plus nine D equal to one forty by five, two A plus nine D equal to twenty eight, पहला निकाल के रख लीजिए। उसी तरह दूसरा निकाल के रख लीजिए, बोला था सोलहवां टर्म जो होता है तीन सौ बीस होता है, तो दूसरा निकाल के रख लीजिए। और पहला दूसरा को जवाब क्या कीजिएगा, घटाइएगा, तो ऐसे ए कट जाएगा, डी मिल जाएगा आपको टू, छः दूनी बारह। ए अब क्या करना है तो डी हटा, डी हटाना है या फिर ए हटाना है, तो ए हटा लीजिए, क्या बच गया दो मिल गया। जैसे आप, आपको पता है लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने आता है ना आपको, लीनियर इक्वेशन बताया था कैसे सॉल्व होता है, तो डी मिल गया टू मिल गया, ठीक है। अब जैसे आपको डी टू मिल गया, आप अगर इसी क्वेश्चन में अगर डी के जगह टू डाल दीजिएगा तो क्या हो जाएगा टू ए प्लस नौ दूनी अठारह इक्वल टू अट्ठाईस, यानी कि two A is equal to ten, कैसे टेन हो जाएगा, अठारह उधर जाएगा घटा जाएगा तो क्या हो जाएगा दस बचेगा, ए कितना हो जाएगा पाँच, यानी आप, आपको मिल गया ए मिल गया पाँच, डी आपको पता है कितना दस, डी पता है टू, सॉरी ए पता है फाइव, डी पता है टू। जैसे आपको ए पता है डी पता है, आप पूछा था एम टर्म बताइए, तब से फर्स्ट टर्म पूछे सेकेंड टर्म पूछे कुछ ही पूछे बता दीजिएगा। तो एम टर्म क्या हो जाएगा, एस एन था N by two, S M क्या हो जाएगा M by two into two into A, A कितना है फाइव, तो two into A plus N minus one, यानी एन नहीं यहाँ पे क्या है एम है, M minus one into D कितना है टू, टू डाल दिए। अच्छा क्या हो जाएगा M by two into ten plus M into one, M minus one into two. Solve करेंगे इसको आगे जाके तो क्या मिलेगा आपको M square plus four M मिल जाएगा। यहाँ से आपका चैप्टर यहाँ पे क्या होता है ये क्वेश्चन जो है खत्म हो जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, जो कि है how many term of AP must be taken so that the sum is सौ। इसमें से हम लोग कितना टर्म लें इस इस एपी का जो कि हमें सौ पुर जाएगा। जैसे मान लीजिए आपसे ऐसे पूछे कि दो चौमा चार कमा छः कमा आठ कमा दस, इसमें कितना तक जोड़ें, यहाँ से कितना तक जोड़ें कि हमें जोड़ने के बाद आपको जो है एटीन मिल जाए, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी मिल जाए, तो क्या करना होगा, इतना चार टर्म जोड़ेंगे तो ट्वेंटी मिल जाएगा, आठ चार बारह छः अठारह दो बीस, ठीक है। तो और तीस जोड़ने के लिए बोले तो पाँच टर्म जोड़ना पड़ेगा, चालीस जोड़ने के लिए बोले बयालीस जोड़ने के लिए तो अगला टर्म और बारह जोड़ना पड़ेगा। तो ठीक है, तो पूछता है कि इस जो एपी है, इस एपी में कितना जोड़ेंगे जो कि हंड्रेड तक थ्री हंड्रेड तक चला जाए। उसके लिए क्या करेंगे देखिए, पहले तो आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन में आपको पता है ए पता है ट्वेंटी, सीधे सीधे दिख रहा है कि ए ट्वेंटी है, पहला टर्म ट्वेंटी है। आपको डी निकलने क्या करना होता है, पिछले में से अगला घटाना होता है, सॉरी अगला में से पिछला घटाना होता है। या तो इसमें से इसे घटाइए या फिर इसमें से इसको घटा दीजिए, क्या हो जाएगा, घटाना इसमें आसान है, नाइनटी ई वाला घटाना आसान है, इसलिए आसान है, नाइनटी थ्री या फिफ्टी सेवन और one fifty eight, fifty eight by three, और यहाँ घटाना किसको है, अठारह तीन चौवन दो छप्पन, छप्पन बटा तीन को, क्या हो जाएगा माइनस टू बाई थ्री, सीधे सीधे दिख रहा है, या फिर इसे ऐसे करते थोड़ा मुश्किल होता है, ठीक। यानी कि इसका जो डी है वो कितना है, माइनस टू बाई थ्री है, ए कितना है ट्वेंटी है, तो आपसे एन पूछा, एन नहीं बता दीजिएगा, एन क्या करना है, आपसे सम दिया हुआ है तीन सौ, सम तीन सौ दिया है तो लिखिएगा S N is equal to N by two two A plus N minus one into D. S N दिया है तीन सौ, एन आपको पता है, एन पूछ रहा है, आपको टू ए पता है, ए कितना है ट्वेंटी इंटू बीस दूना चालीस plus N minus one, D पता है minus two by three. Solve कीजिएगा, आगे बढ़िएगा, सॉल्व करते करते आपको क्या मिलेगा, क्वेश्चन मिलेगा, जैसे एन क्या मिल जाएगा ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स, यानी कि दोनों क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा क्या, ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स, दोनों के दोनों क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह, लास्ट नहीं है, इसके बाद दो क्वेश्चन और होगा, सत्रह अठारह क्वेश्चन होगा, जो कि आपको थोड़ा अलग अलग टाइप का क्वेश्चन है। उम्मीद करते हैं वीडियो जो थोड़ा ज़्यादा लंबा बन जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं है, डेढ़ घंटा के बाद आप सह सकते हैं, डेढ़ घंटा का मार, बिकॉज डेढ़ घंटा आप सारा कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन पंद्रह क्या कहता है कि the sum of the first n term of AP is given by S N is equal to six n plus seven n square, then find the n term of AP, also find ten term of an AP. अब बताइए कि आपको एस एन का फॉर्मूला दिया है six n plus six n plus seven n square. जैसे एग्जाम में देखिए, जैसे उस समय आपको याद है, आपको दिया था A N is equal to A plus A N equal to दिया था आपको, इस एग्जाम याद कीजिए two n square plus seven. तो आप क्या किए थे, याद किए, तो आप क्या किए थे, हमको बोले थे कि एन के जगह एन प्लस वन डाल देना और फिर घटा देना। उसी तरह दिया है एस एन दिया है, और क्या करना होगा कि if S N is the sum of first n of A P then n term N given by N क्या हो जाता है S N minus S N minus one. अगर जैसे आपसे कोई पूछा कि two plus four plus six plus eight तक आप जोड़ पूछा प्लस टेन तक का, अगर आप दस तक के जोड़ में दस तक का जोड़ में अगर आठ तक का जोड़ घटा देंगे तो आपको दो टर्म मिल जाएगा। वही लिखा हुआ है एस एन, यानी कि लास्ट टर्म तक का जोड़ में और लास्ट टर्म का पहला टर्म का जोड़ तक निकाल दीजिएगा तो आपको ए टर्म मिल जाएगा। यही तो पूछ रहा है। यानी आपको इसमें क्या करना है, S N minus S N minus one करना है। यानी एस एन क्वेश्चन में दिया था कितना, six n plus one n square, आपको वहाँ पे करना था एन प्लस वन, यहाँ पे करना होगा एन माइनस वन, ठीक है। हर एक एन के जगह पे क्या डाल दीजिए, माइनस वन डाल दीजिए। हर एक एन के जगह पे माइनस वन डालने के बाद आपको क्या फॉर्मूला मिलता है, फॉर्मूला मिलता है आपको seven n square minus eight n plus one, यहाँ पे इसको मिल जाता है। यहाँ पे सॉल्व करने के बाद, सॉल्व करने के बाद क्या कीजिए, आप फॉर्मूला पे डाल दीजिए क्या, A N is equal to S N minus S N minus one. आपको एस एन दिया था six n plus seven n square और एस एन माइनस वन आप निकाल रहे हैं कितना, seven n square minus eight n plus one. दोनों जब घटाइएगा तो क्या होगा, ये कट गया और यहाँ पे ना एन बच गया, क्या बच गया, एन बच गया। तो क्या आया, A N is equal to fourteen n minus one आया। आपसे पूछा था दसवां टर्म क्या होगा, तो लिख दीजिए fourteen into ten minus one यानी कि एक सौ उनचालीस। कोई दिक्कत? आपको अगर फॉर्मूला पूछा कि एन टर्म बताइए, कि अगर सम दिया है तो आपको पूछ दिया कि टर्म बताइए, तो क्या कीजिएगा, एस एन निकाल लीजिए और उसमें घटा दीजिए एस एन माइनस वन, ठीक है। एस एन आपको क्वेश्चन में दिया था, एस एन माइनस वन आप डाल डाल के निकाले हैं पूरा सॉल्व करके, उसके बाद क्या कर दिए, एस ए फॉर्मूला में डाल दिए N equal to S N यानी कि इतना minus S N minus one जो आप निकाले हैं, इससे ये कट गया। अब करके बाद क्या मिला हमें, fourteen n plus minus one मिला। जैसे फोर्टीन माइनस वन मिला, आपसे टेन टर्म पूछ रहा है तो एन के जगह पे टेन डाल दिए, टेन डाले तो क्या हो जाएगा, एक सौ चालीस माइनस एक, एक सौ उनचालीस आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्या कहता है देखिएगा। तो सिक्सटीन अच्छा क्वेश्चन है, क्या कहता है कि अगर एक मैन को जो है लोन पे करना है, ठीक है, अब man repay a loan of बत्तीस सौ पचास रुपया, बत्तीस सौ पचास रुपया का लोन उसको पे करना है, जिसमें कि बीस रुपया जो है पहला महीने में वो दिया था और हर महीने जो है वो पंद्रह पंद्रह रुपया बढ़ाते जा रहा है। जैसे एक महीना बीस दिया, अगला महीना पैंतीस रुपया देगा, अगला महीने पचास रुपया देगा, ऐसे करके ख़त्म करना चाह रहा है तो उसका लोन जो है कितना जल्दी ख़त्म हो जाएगा। तो आपको पता है कि उसको देना है बत्तीस सौ पचास रुपये, यानी कि बत्तीस सौ पचास रुपये देना है, कितना दिन में ख़त्म हो जाएगा, तो कितना दिन को हम एन मान लेते हैं, नहीं पता, एन दिन में ख़त्म होगा। तो three two five zero is equal to N by two, two into A, यानी ए कितना है बीस रुपये पहला महीने में दिया था तो ए तो पहला बीस रुपये हो गया, plus N minus one, N नहीं पता है हमें, और डी क्या पता है कि हर महीना जो है ना पंद्रह पंद्रह रुपये बढ़ा रहा है, तो पंद्रह से डी हो जाएगा। अब तो कुछ है ही नहीं है, चालीस पंद्रह एन माइनस पंद्रह, यानी कि सॉल्व करना है बस ना। अब क्या तो क्या हो जाएगा देखिए यहाँ पे थ्री टू फाइव जीरो, यहाँ टू ऊपर चला, इधर मल्टीप्लाई में चला जाएगा, डिवाइड में है तो इससे क्या हो जाएगा चालीस इंटू एन कितना हो जाएगा फोर्टी एन माइनस पंद्रह एन, यहाँ से पंद्रह निकलेगा और पहले से एन था तो क्या हो जाएगा पंद्रह एन स्क्वायर, यहाँ से माइनस पंद्रह और बाहर निकलेगा तो एन पहले से इंतजार कर रहा है कि आओ हम तुमसे जुड़ जाएंगे, तो माइनस पंद्रह एन। यहाँ से घटाने के बाद क्या मिला हमें पंद्रह एन स्क्वायर प्लस पच्चीस एन, घटाने के बाद पच्चीस एन इजकल टू बत्तीस सौ पचास बाई टू, ठीक है।
यहाँ से देखिए, यहाँ भी, यहाँ पे तीन पच्चीस पंद्रह, यहाँ पाँच पच्चीस पच्चीस, यानी कि पाँच कॉमन निकाल सकते हैं। जैसे यहाँ से पाँच कॉमन निकाले, पाँच से काट दिए इसको, काटने के बाद क्या बचा? छः सौ पचास इंटू टू, यानी कि तेरह सौ, छः सौ दूने दो बारह सौ, अब पचास पचास का सौ, तो तेरह सौ हो गया। यानी कि three n square plus five n minus three equal to zero. तो या तो आप क्वाड्रेटिक सॉल्व करने जानते हैं D equal to B square minus four A C, इसे ऐसा कीजिए, या आप ऐसे करके सॉल्व कर सकते हैं जिसमें कि ये टूटेगा sixty five n minus sixty n के तौर पे, और ऐसे आपको एन का वैल्यू जो मिलेगा, एन का वैल्यू मिलेगा माइनस बीस और माइनस पैंसठ बाई तीन। देखिए आपको बताया था कोई भी आप क्वाड्रेटिक सॉल्व कीजिएगा तो वो दो वैल्यू मिलेगा, कोई भी आप क्यूबिक सॉल्व कीजिएगा वो तीन वैल्यू मिलेगा। तो चूंकि दो वैल्यू मिला तो दो वैल्यू क्या क्या मिला, एक मिला बीस, एक मिला माइनस पैंसठ बाई थ्री। तो बताइए क्या माइनस पैंसठ बाई थ्री सही है? यानी कि ऐसा कोई साल आएगा जो कि आप उसके बोले कितना साल में पैसा जमा करेगा, माइनस पैंसठ साल में, ऐसा होता है क्या? यानी जब भी होगा तो बीस साल में, तीस साल में, तो क्या है हमारा बीस है, यानी कि बीस महीने का उसका क्या हो जाएगा, लोन चुक जाएगा, यानी कि बीस सही होगा, माइनस पैंसठ बाई थ्री क्या होगा, गलत होगा, यानी कि ये आंसर नहीं होगा। Hence loan will clear in twenty month, बीस महीना में लोन क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। जब क्या करेगा वो, पहला महीना में बीस दिया, अगला महीना में पैंतीस देगा, अगला महीना में पचास देगा, अगला महीना में पैंसठ देगा, तब जाके लोन क्या हो जाएगा, बीस महीना में क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अगला जो एक बात आती है ARITHMETIC PROGRESSION में कि अरिथमेटिक मीन क्या होता है। ठीक है, यहाँ पे काटिए इसको, लिख दीजिए mean, arithmetic mean, M E A N, mean. Arithmetic mean क्या होता है, यानी कि एवरेज क्या होता है। देखिए क्या होता है कि if A B and C are in A P, अगर ए बी सी जो है ए पी में होगा then B known as arithmetic mean. तो बी को क्या बोलते हैं हम लोग, अरिथमेटिक मीन बोलते हैं of A N C, A N C का समझिएगा। जैसे दो चार छः है, तो देखिए क्या करना है हमें, ये हमारा ए हो गया, ये बी हो गया, ये सी हो गया। ठीक है, तो बी निकलने के लिए क्या करते हैं हम लोग, A plus C by two करते हैं। बताइए छः प्लस दो कितना होगा, आठ, आठ बाई दो कितना होगा, चार, निकल गया बी। यानी अगर कोई जो है सीक्वेंस ए बी, ए पी में लिखा होगा तो आपको चेक करने का और भी तरीका क्या है कि आप पहला टर्म और तीसरा टर्म को जोड़ लीजिए और बटा टू कर दीजिएगा तो आपको जो है बीच वाला टर्म मिल जाएगा। ठीक है, A plus C by two equal to B आपको क्या मिल जाएगा, बी मिल जाएगा। तो यहाँ से और क्या समझ में आया कि B minus A equal to C minus B, तो यहाँ से two B equal to A plus C और B equal to A plus C by two हो जाएगा। समझे कि नहीं समझे? नहीं समझे, हम समझ रहे हैं, नहीं समझे, इसे नहीं समझे। देखिए ए बी सी लिखा हुआ है तो बी माइनस ए जो होगा क्या वही सी माइनस बी होगा? कैसे होगा? इन दोनों में कुछ जोड़े होंगे, मान लीजिए टू जोड़े होंगे, तो यहाँ आया, अरे अभी बताया था कि नहीं, याद कीजिए तो बताया था कि नहीं कि A three minus A two जो होगा सो बोलिए, या A four minus A three घटाइए तब, या ए फाइव माइनस ए फोर घटाइए तब, सब क्या होगा, सब डी ही होता है। बताए थे ना, बताए थे कि नहीं? ठीक है, तो यहाँ से क्या मिला, ए एम क्या मिला, A plus C by two मिल जाएगा। ठीक है, तो इससे बेस्ट क्वेश्चन क्या हो सकता है, देखिए यहाँ पे कि find four number of A P whose sum is twenty and the sum of whose square is one twenty. ठीक है।
देखिए क्वेश्चन सेवनटीन क्या कहता है कि find four number in AP whose sum is twenty and the sum of whose square is one twenty. मतलब ऐसा एपी का चार टर्म बताइए जिसका जोड़ जो है बीस है और उसका जो स्क्वायर करके जोड़ेंगे ना तो एक सौ बीस होगा, ठीक है। देखिए इसमें कुछ कॉन्सेप्ट क्या है कि अगर आपको जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले जिसमें कि तीन नंबर लेना हो तो आप क्या लीजिएगा, एक लीजिएगा ए माइनस डी, एक लीजिएगा ए और एक लीजिएगा ए प्लस डी, ठीक है। जब भी चार नंबर लेना हो तो आप लीजिएगा A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी। ऐसा इसलिए लीजिएगा तो जब भी आप ये तीनों अंक को जोड़िएगा तो हमेशा क्या देखिएगा कि डी खत्म हो जाता है, ठीक है। जैसे डी खत्म हुआ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, या माइनस डी है या प्लस डी है खत्म हो जाएगा जोड़ने पे, या माइनस थ्री डी या प्लस डी खत्म हो जाएगा जोड़ने पे, या माइनस डी या प्लस डी खत्म हो जाएगा जोड़ने पे। यानी क्या है, जब भी इसको जोड़िएगा तो डी खत्म हो जाएगा। तो हमें यही तो चाहिए कि जोड़ें जब भी इस नंबर को, जब भी चार नंबर को जोड़े, यानी कि A minus three D plus A minus D plus A plus D plus A plus three D, यानी कि डी डी खत्म हो गया, यहाँ से डी प्लस डी खत्म हो गया, यानी ट्वेंटी मिला। यानी इन चारों को जब जोड़ेंगे तो क्या मिला, बीस मिला। और जब इसका स्क्वायर कर देंगे, यानी सब टर्म का स्क्वायर करके जोड़ेंगे तो हमें एक सौ बीस मिलेगा, ये सब बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन से क्या मिला, जैसे ही डी खत्म हो जाएगा, यानी कि three D three D D D खत्म हो गया, यानी कि देखिए A plus A plus A plus यानी four A, four A is equal to twenty, A is equal to five मिल गया। जैसे आपको ए is equal to five मिल गया, ए फाइव मिलने के बाद क्या करिएगा आप, पहला इक्वेशन जो भी सॉल्व कीजिएगा, दूसरा इक्वेशन सॉल्व करने के बाद क्या कीजिए, सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, जैसे दूसरा इक्वेशन सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा कि ए प्लस थ्री डी का whole square, A minus D का whole square, A plus D का whole square, A plus three D का होल स्क्वायर का जब सम कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, पहला का कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, देखिएगा यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर यानी कि A square plus nine D square minus two A B, दूसरा कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, A square plus B square minus two A D. ऐसे करने क्या हो जाएगा, प्लस सिक्स डी ए और माइनस सिक्स डी ए कट जाएगा, plus two A D minus two A D cut जाएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, उसी तरह से जब सॉल्व कीजिएगा तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर चार बार आया इसलिए क्या हो जाएगा four A square nine D square D square ten D square plus nine D square nineteen D square plus D square twenty D square, यानी क्या हो जाएगा four A square plus twenty D square, जो कि कितना दिया है वन ट्वेंटी दिया हुआ है। यानी जब सॉल्व कर लीजिएगा, स्क्वायर सॉल्व कर लीजिएगा तो क्या हो जाएगा कि four A square plus twenty D square equal to one twenty हो जाएगा। और यहाँ से आपको पहले से क्वेश्चन से क्या पता है, ए इक्वल टू पाँच पता है। जैसे आप ए इक्वल टू पाँच यहाँ पे डालिएगा तो क्या हो जाएगा, four plus four into five का ट्वेंटी, यानी कि टू हंड्रेड, यानी कि पचास पच्चीस चौका सौ हो जाएगा। सॉल्व करने के बाद क्या समझ में आएगा आपको कि यहाँ से आपको डी मिल जाएगा फाइव, और डी जब फाइव काटेगा तो क्या हो जाएगा D square equal to five, यानी D equal to plus minus one हो जाएगा। यानी आपको डी मिल गया क्या, या तो प्लस वन या माइनस वन। जैसे आपको डी मिल गया, आप फॉर्मूला में डालिए, देखिए तो क्या डालिएगा, ए माइनस थ्री डी, यानी कि ए डालिए, ए कितना दिया आपको, ए पाँच पता है, minus three into D one पता है, कितना मिला टू मिला। ए माइनस डी यानी कि ए आपको फाइव पता है, डी आपको टू पता है, क्या हो जाएगा सॉरी वन पता क्या हो जाएगा फोर। ए प्लस डी यानी कि फाइव प्लस वन सिक्स और ए प्लस थ्री डी यानी कि फाइव प्लस थ्री यानी कि एट हो जाएगा, यानी कि टू फोर सिक्स एट। हमें क्या मिला टू फोर सिक्स एट जब डी इक्वल टू वन लिए हैं और डी जब माइनस वन लेंगे तो आएगा आपको एट सिक्स फोर टू, बात तो बराबर है। इसलिए इस नंबर को क्या बोलेंगे हम लोग टू फोर सिक्स एट, यानी कि दो चार छः आठ ऐसा नंबर है जिसको हम लोग जोड़ते हैं तो बीस आता है। जब इसको स्क्वायर को जोड़ते हैं यानी कि टू का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर, सिक्स का स्क्वायर, एट का स्क्वायर, तो हमें वन ट्वेंटी मिलता है। यही वो क्वेश्चन है। ये सॉल्व होता है आपका ARITHMETIC PROGRESSION कॉन्सेप्ट से कि जब भी तीन अंक रहे तो आप लीजिएगा क्या क्या लीजिएगा, ए माइनस डी, एक लीजिएगा ए और एक लीजिएगा ए प्लस डी। जब भी तीन चार अंक रहे तो A minus three D, A minus D, A plus D और ए प्लस थ्री डी, ठीक है। ऐसा करके आप लीजिएगा तब जाके क्या होगा आपका क्वेश्चन जो है सॉल्व हो पाएगा। उम्मीद करते हैं आपको चैप्टर समझ में आया होगा। Thank you so much for watching. हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, इसमें हम लोग बात करेंगे अगले कुछ चैप्टर्स के बारे में, ठीक है। सो तब तक के लिए bye bye, take care, good night, good day. जब भी आप मेरा वीडियो देख रहे हो थैंक यू सो मच। अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो भी अगला चैप्टर होगा, जैसे कि या तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन या लीनियर इक्वेशन का। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।